एवरीवन, नमस्कार, मैं हूं रमन मिश्रा, स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल PARIKSHA PLUS पर। आज मुलाकात आप लोगों से काफ़ी दिनों बाद हो रही है। इधर हिंदी की 800 सीरीज चलने के बाद आज मैं फिर से आपको एक नए प्रोग्राम के बारे में जो टीम के द्वारा लॉन्च किया गया है, UPPCS BEO एग्जाम यानी ब्लॉक एजुकेशन प्लस, आप लोगों के सहयोग के लिए एक बार फिर से हाजिर है। हम इस बार UPPSC BEO क्रैश कोर्स के साथ टेस्ट सीरीज को लेकर लॉन्च किए हैं। ये नया प्रोग्राम है, इसमें टेस्ट सीरीज जो टीम के द्वारा उतारी जा रही है यूपीपीएससी के एकदम लेटेस्ट पैटर्न पर है। यूपीपीएससी जो अभी आपका 15 दिसंबर को एग्जाम कराया, इसको देखते हुए ये पूरी टेस्ट सीरीज तैयार की गई है। साथ ही साथ इसमें बहुत कुछ हम क्रैश कोर्स के माध्यम से दे रहे हैं। तो इन तमाम चीज़ों पर मैं आपसे बात करूंगा। और दोस्तों सबसे खास बात, मैं आज आपको मॉडल पेपर के द्वारा जो टीम के द्वारा डेमो टेस्ट पेपर उतारा गया था उसके सोल्यूशन को लेकर उतरा हूं। तो देर न करते हुए शुरुआत करता हूं कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर। और एक बार मैं फिर से टीम की ओर से रमन मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं। एक बार पूरी तरीके से जुड़ जाए और मैं आपसे आज 120 प्रश्नों पर चर्चा करने वाला हूं, जो मॉडल पेपर आपका वन है, ठीक है। इसमें कुल 120 प्रश्न शामिल किए गए हैं क्योंकि आपकी प्रारंभिक परीक्षा में 120 प्रश्न होंगे और 120 प्रश्नों में आपके जीएस से संबंधित और अन्य विषयों से संबंधित सवाल हैं, उन सभी पर मैं चर्चा करूंगा। एक बार थोड़ी सी नज़र डालते हैं हमारी टीम के द्वारा चलाए जा रहे इस प्रोग्राम में आपको क्रैश कोर्स के माध्यम से हम क्या-क्या चीज़ें उपलब्ध करवा रहे हैं। तो टीम के द्वारा जो ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है PARIKSHA PLUS टीम के द्वारा, इसमें हम आपको क्रैश कोर्स के रूप में जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं, जितने भी यूपीपीएससी बीईओ के एग्जाम में आपकी जो नोटिस थी, नोटिफिकेशन था, उसमें जितना लिखा था उन सभी के STUDY MATERIALS दे रहे हैं। साथ ही साथ हम आपको 13 टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कर रहे हैं। एक जिस पर मैं बात कर रहा हूं ये डेमो टेस्ट है, इसके सोल्यूशन मैं पूरा बताऊंगा। साथ ही 12 टेस्ट, ये टेस्ट सब के सब अपने आप में फुल लेंथ के हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात यही है कि ये सभी के सभी फुल लेंथ हैं। साथ ही साथ इनके साथ एक बार नज़र आप डाल लें, जैसे बीईओ के लेकर इतिहास की हमारी आपको बुकलेट दी जाएगी, भारत के इतिहास मध्यकालीन होगा, ये आपका प्राचीन इतिहास है, ये भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है यानी मॉडर्न एक तरीके से, और साथ ही साथ भारतीय विश्व का भूगोल और प्राकृतिक संसाधन की एक बुकलेट आपको मिलेगी, भारतीय कृषि वाणिज्य एवं व्यापार की एक बुकलेट मिलेगी, भारतीय राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था एवं संस्कृत से संबंधित मटेरियल, जनसंख्या पारिस्थितिकी एवं नगरीकरण से संबंधित पूरी पीडीएफ आपको दी जाएगी, उत्तर प्रदेश स्पेशल की एक अलग बुक जो लेटेस्ट आपके अद्यतन डाटा पर आधारित होगी ये आपको दी जाएगी। और साथ ही साथ करंट के जितने भी आपके होते हैं मंथली 600 क्वेश्चन के फॉर्मेट में हम आपको पीडीएफ और तमाम चीज़ें उपलब्ध कराते रहेंगे। तो ये टीम PARIKSHA PLUS के द्वारा उतारा गया इस क्रैश कोर्स को लेकर एक प्लान है। सामान्य विज्ञान के भी आपको एक बुकलेट दी जाएगी जिसमें तीनों आपके अलग अलग खंड यानी भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान कवर किए जाएंगे अच्छे से इसमें।
गणित विषय से संबंधित चूंकि इसमें आयोग ने मेंशन किया है तो उससे संबंधित भी हम आपको इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो उसका पूरा मटेरियल उपलब्ध कराएंगे। प्रश्नों की पूरी श्रृंखला है, चैप्टर वाइज सब कुछ है, रीजनिंग को भी लेकर सारी चीज़ें इसमें शामिल की गई हैं। तो एक बार आप देख सकते हैं इस क्रैश कोर्स में हम आपको TEST_SERIES तो तेरह दे ही दे रहे हैं फुल लेंथ, साथ ही साथ पूरा का पूरा हम आपको STUDY_MATERIAL भी दे रहे हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों, सभी जो है परीक्षार्थियों के हित को ध्यान रखते हुए टीम इस TEST_SERIES को आप पूर्व की भांति ही जो आपके मार्केट में उपलब्ध सबसे ज़्यादा गुणवत्तापूर्ण हमारी होती, इससे पहले भी जो TEST_SERIES चली हैं आपने देखा होगा उनके बारे में, ठीक है, उनके क्वेश्चंस के लेवल क्या होते हैं, अन्य जो क्वालिटी है TEST_SERIES को लेकर, ठीक है, उन सारी चीज़ों के बारे में आप जानते हैं। तो PARIKSHA PLUS का ये जो प्रोग्राम है फिर से इसमें जो बीईओ का है इसके लिए जो आप थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ सिर्फ प्लान है पूरा का पूरा जितना मैंने बताया इन सारे मटेरियल को लेकर और प्लस आपके जो तेरह टेस्ट हैं इन सभी को लेकर। साथ ही साथ दोस्तों टीम आपको लगभग पैंतालीस सौ क्वेश्चन जीएस के उपलब्ध कराएगी, ठीक है, इन सभी को छोड़ते हुए जो आपके TEST_SERIES चल रही है उनको छोड़ते हुए पैंतालीस सौ क्वेश्चन, इसकी संपूर्ण व्याख्या मेरे द्वारा दी जाएगी आपको। हर दिन पचास क्वेश्चन की ये सीरीज होगी। ये क्वेश्चन की सीरीज सभी को लोगों के लिए जो इस टेस्ट को ले रहे हैं उनके लिए भी है, और जो नहीं ले रहे वो डेली बेसिस पर इस चीज़ को मेरे साथ रोज फॉलो कर सकते हैं। ये क्लासेज मैं लाइव लूंगा, आपकी टाइम आपको बता दिया जाएगा निर्धारित होकर। आप हमारे फेसबुक ग्रुप, telegram चैनल और अन्य माध्यम से हमसे जुड़ जाएं। चैनल जरूर आपको subscribe करना है। फेसबुक का हमारा ग्रुप है PARIKSHA PLUS, आप जाकर सर्च करेंगे या नीचे इसी में description में लिंक लगी है, वहां से आप इसको डाउनलोड कर जो है जुड़ सकते हैं सीधा क्लिक करके। दूसरी चीज़ टेलीग्राम का हमारा चैनल है जहां तमाम पीडीएफ और हर एक चीज़ें डाली जाती हैं, इसके लिए आप telegram चैनल हमारा ज्वाइन कर लें, नीचे लिंक दिया है। तीसरी बात दोस्तों, खासकर मेरे लिए, आप लोगों के लिए, जब आप यूट्यूब चैनल subscribe करते हैं तो बेल आइकन जरूर पुश कर लें, क्योंकि जब मैं लाइव होऊंगा तो इसकी नोटिफिकेशन आपको जाएगी। और हर दिन मैंने बताया कि पचास प्रश्न की ये श्रृंखला होगी मेरे साथ, लगभग तीन महीने में आपका कवर कराऊंगा, पैंतालीस सौ क्वेश्चन मेरी तरफ से होंगे। इसके अलावा उत्तर प्रदेश विशेष को लेकर मैं एक सीरीज चलाऊंगा, इसमें उत्तर प्रदेश से संबंधित जितने क्वेश्चन हो सकते हैं लगभग हजार क्वेश्चन तक मैं कवर करूंगा। ये सब की सब सीरीज की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। ग्रुप से जरूर ज्वाइन हो जाएं, telegram चैनल जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि इसमें अगर आप फोकस हैं यूपीपीएससी बैठने जा रहे हैं प्रीलिम्स में दो हज़ार बीस में, तो अगर आप ये सीरीज मेरी मान के चलिए कि अगर इन सारी सीरीज को मेरे साथ कवर कर रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट इसका आपको फायदा मिलेगा, ठीक है। टीम के द्वारा ये आप सभी के लोगों के लिए प्रोग्राम चलाया जा रहा है। क्वेश्चन के स्तर काफी अच्छे होंगे, तो उत्तर प्रदेश को लेकर के और पैंतालीस सौ क्वेश्चन जीएस के सभी संभागों को मिलाकर मैं आपसे हर दिन पचास क्वेश्चन के रूप में मिलूंगा। तो इसके लिए आप पूरी तरीके से तैयार हो जाएं। तो आपको यूट्यूब चैनल subscribe करने के साथ ही साथ बेल आइकन भी पुश करने हैं। अगली चीज दोस्तों, अन्य जो सूचनाएं आपको लेनी है, कोई भी हमारे टीम के द्वारा प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, कुछ आपको मटेरियल चाहिए, उसके लिए हमारी वेबसाइट आप Pariksha Plus dot O R G पर विजिट कर सकते हैं।
तो देर न करते हुए एक बार मैं फिर से आप सभी का स्वागत करते हुए एक महत्वपूर्ण सूचना के साथ आगे बढ़ रहा हूं। जो मॉडल पेपर 120 प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं उन पर मैं चर्चा करते हुए आप सभी से चलूंगा। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आपको टेस्ट सीरीज से रिलेटेड, क्योंकि टीम के द्वारा बहुत सारी टेस्ट सीरीज जूनियर असिस्टेंट भी अभी चल रहा है वो भी है, अन्य आपके जैसे एएससी हाई कोर्ट की टेस्ट सीरीज भी चलाई गई है, ये दोनों टेस्ट सीरीज अभी भी उपलब्ध हैं, आप लेना चाहते हैं तो इनमें से किसी कॉन्टैक्ट पर nine four five triple zero six double zero seven या 7398676291 या eight double one double five eight seven nine double five पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से किसी से भी आप कोई समस्या है, कोई इंक्वायरी करना चाहते हैं, आप पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए एक बार मैं शुरुआत करता हूं 120 प्रश्नों की आपकी इस श्रृंखला को लेकर। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, लगभग इसमें टीम ने जो शामिल किया है, ठीक है, वो सेक्शनल वाइज हैं आपके जितने भी, क्योंकि आयोग ने जो है 11 या 12 पॉइंट कमेंट किए हैं वो syllabus के रूप में आपका पूरा का पूरा है, तो इसको हम लोग पूरा का पूरा आपको उसी रूप में एक सेक्शनल रूप में सब कुछ उपलब्ध करवा रहे हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। बाकी मैं शुरुआत करता हूं अब आपके सीरीज इस प्रोग्राम की, तो देर ना करते हुए कुछ चीज़ें मैं आप सबसे पहले आपसे यहाँ पर मैंने सिर्फ क्वेश्चन को लिखा है, क्वेश्चन को लिख करके फिर उनके आंसर मैं डिस्कस करता चलूँगा, तो आपको एक तर, पूरी तरीके से कंसंट्रेट हो जाना है। पहला प्रश्न आपके सामने है। पहला प्रश्न कह रहा है, अयोध्या के किस संगीतकार ने शास्त्रीय संगीत की टप्पा शैली में प्रयोग किया है? शास्त्रीय संगीत को टप्पा शैली में प्रयोग करने वाला कौन है? मुश-, मुशबरी बाई, खुशी महाराज, मेहंदी खान, ठाकुर प्रसाद। इन चारों में से जवाब आपके आने चाहिए। फटाफट कमेंट करें, जहां भी आप देख रहे हैं आपको मन में ही कमेंट करना है, क्योंकि ये जो लेवल बनाया है ये डेमो टेस्ट लेवल है आपका, कहीं ना कहीं इसी तरीके से यूपीपीएससी होने जा रहा है, इसलिए आपको जवाब देते रहना है, एकदम पूरी तरीके से कंसंट्रेट रहना है। जिन्होंने ऑप्शन चुना है बी, खुशी महाराज, उनके जवाब सही हैं, क्योंकि टप्पा जो ये शैली है आपकी टप्पा शैली, ये हिंदुस्तान संगीत की एक विशिष्ट शैली है, ठीक है। इसमें छोटी लंबाई के बोल होते हैं। अगर इसकी मैं विशिष्टता की बात करूं तो इसमें छोटी लंबाई के बोल लिए जाते हैं, यानी छोटे-छोटे एक तरीके से हम बोल सकते हैं सुर या लय या ताल, ये इसकी विशेषता होती है। साथ ही साथ इसमें अगर देखें जो इसकी लय होती है, ये लय चंचल होती है, ठीक है, लय इसकी थोड़ी सी चंचल होती है। और दूसरी बात, ये गीत जो होते हैं आपके, ठीक है, शास्त्रीय संगीत की टप्पा शैली में जो गीत होते हैं, ये गीत अधिकतर आपको पंजाबी भाषा में मिलेंगे, ठीक है, पंजाबी भाषा में मिलेंगे। और दूसरी चीज, इनका प्रयोग टप्पा शैली से संबंधित क्यों है? क्योंकि ये मुगल काल में वहां पर दरबार में प्रयुक्त होती थी, ठीक है, मुगल काल में ये दरबार में प-, जो गायन होता था, और इसके गायन का श्रेय ये भी जान लो, ठीक है, टप्पा शैली के मुगल काल, मुगल काल में जो वहां पर दरबार चलते थे मुगलों के, उस दरबार में टप्पा शैली को ले जाने वाला कौन व्यक्ति था? तो वो था आपका सौरी मियां।
कौन था व्यक्ति? सौरी मियां। कभी भी आपसे ऐसा सवाल पूछ ले तो ये आप जानिए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दो आपके सामने है, कौन पश्चिमी आर्केस्ट्रा का प्रसिद्ध परिचायक रहा है, यानी चलाने वाला रहा है? पंडित हरिप्रसाद चौरसिया, पंडित रविशंकर, उस्ताद अलाउद्दीन खान, जुबिन मेहता। इन चारों को आपको ध्यान से देखना है और फिर जवाब देना है कि पश्चिमी ऑर्केस्ट्रा कौन चलाने वाला इनमें से प्रसिद्ध व्यक्ति है। जवाब इसके फटाफट बोलते रहें, मन में ही करते रहो, जहां पर भी आप बैठे हैं वहां पर आपको इसको जवाब देना ही देना है। मन में बोल रहे हैं तो मन में बोलते रहिए। देखिए इसमें अगर आपने जवाब चुना है डी विकल्प जुबिन मेहता, ये बहुत ही फेमस पश्चिमी ऑर्केस्ट्रा के परिचालक रहे हैं। ठीक है, इन्होंने भारत में भी इस संगीत को लाकर वहां से जो है प्रचलित किया। ऑर्केस्ट्रा को काफी ज्यादा जो है जाना माना पहचान इन्होंने बनाया। ठीक, कौन? जुबिन मेहता। हालांकि ये खानदानी थे, इनके पिताजी यही व्यापार करते थे। इनका जन्म आपके मुंबई में हुआ था। ठीक है, पहले जब बंबई हुआ करता था अंग्रेजों के अधीन, तब इनका जन्म हुआ था। अगली बात, तीसरा नंबर प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है तीसरी कोच फैक्ट्री उत्तर प्रदेश के अमेठी में स्थापित की जा रही है। दूसरा कह रहा है उत्तर प्रदेश में फिरोजाबाद पाटरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। तीसरा बोल रहा है यूपी डेस्को इलेक्ट्रॉनिक विभाग के अंतर्गत एक नियम है। चौथा आपसे बोल रहा है प्रथम पॉलिस्टर रेशा फैक्ट्री उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में स्थापित की गई है। अब इन चारों में से कौन से विकल्प सही हैं, कौन से कथन सही हैं, उनको आपको इस कूट के माध्यम से चुनना है। पहला विकल्प कह रहा है एक और दो सही, दूसरा कह रहा है दो और तीन, तीसरा कह रहा है तीन और चार, चौथा कह रहा है इनमें से कोई नहीं। आप इन चारों में से देखिए और आपको कौन सा विकल्प अच्छा लग रहा है। देखिए दूसरा नंबर तो एकदम सही नहीं हो सकता क्योंकि फिरोजाबाद कांच उद्योग के लिए प्रसिद्ध है और इसको जो है सुहाग नगरी, यहाँ पर चूड़ी बनती है, चूड़ियाँ बनती हैं फिरोजाबाद में, तो इसको सुहाग नगरी बोला जाता है। तो पाटरी उद्योग दूसरा आपका गलत हो गया। अन्य अगर आप ध्यान दें जो इसमें तीनों दिए गए हैं उन तीनों विकल्पों को बहुत ध्यान से देखिए तो आपको ये मिलेगा। पहला वाला जो है तीसरी कोच फैक्ट्री उत्तर प्रदेश के अमे, अमेठी में स्थापित की जा रही है, ये भी आपका गलत है। केवल इसमें जो बनने वाले प्रश्न है एक तरीके से, मतलब क्या कहते हैं, सही होने वाले, वो प्रश्न आपके केवल एक ही बनता है और वो आपका विकल्प जो सबसे उचित होगा तीसरा और चौथा। ठीक है, क्योंकि यूपी डेस्को जो है ये इलेक्ट्रॉनिक विभाग के अंतर्गत एक नियम है। ठीक है, जब आप इसकी वेबसाइट पर जाएंगे यूपी डेस्को की तो आपको दिखाएगा IT, government of IT and electronics या IT and electronics department, इसकी वेबसाइट पर दिखाएगा, ये इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग का नियम है। ठीक है, तीसरा और चौथा सही है। अन्य चीजें इसमें उत्तर प्रदेश के रायबरेली में भाई स्थापित हो रही है, तो फिरोजाबाद मैंने बता दिया कि ये आपके कांच उद्योग या सुहाग नगरी के। प्रश्न नंबर चार आपके सामने है, इकॉनमी से है उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था, क्योंकि आपका पॉइंट ये है। उत्तर प्रदेश में लघु एवं मध्यम उपक्रमों को जिसके द्वारा दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है कौन सा है? उत्तर प्रदेश लघु उद्योग नियम, उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास नियम, उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम, चौथा है कोई नहीं। इन चारों में से आपको बताना है, ये सब निगम लिखे हुए हैं।
ठीक है, उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम, उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम, उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम, इन चारों में से कौन सा आपका जवाब सही है? फटाक से बोले तो चौथे ऑप्शन का जिन्होंने चुन लिया है विकल्प आपका सी, वो होते हैं एकदम सही, क्योंकि उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम का यही काम है कि उत्तर प्रदेश में लघु एवं मध्यम उपक्रम जो भी चल रहे हैं किसी के द्वारा, उनको आप दीर्घकालीन ऋण दें। ठीक है, एक आपका होता है लघुकालीन, एक होता है दीर्घकालीन, तो दीर्घकालीन ऋण जो है ये उपलब्ध कराने का काम इसका है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पांच आपसे बहुत बढ़िया प्रश्न है। कह रहा है कि भारत को जो है उत्तर भारत में उत्तर प्रदेश को शक्कर का कटोरा क्यों कहा जाता है, इसको स्पष्ट करने के लिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है उत्तर प्रदेश में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन होता है। दूसरा कह रहा है उत्तर प्रदेश में गन्ना अभियांत्रिकी संस्थान है। तीसरा बोल रहा है उत्तर प्रदेश में चीनी मिलों की संख्या सर्वाधिक है। चौथा आपका कथन बोल रहा है उत्तर प्रदेश में गन्ना उत्पादकों की संख्या सर्वाधिक है। स्पष्टीकरण देना है आपको इन चारों में से कौन सा सही है। विकल्प आपके सामने है एक और तीन, एक और दो, एक दो चार, दो तीन तथा चार, इन चारों में से चुनिए कौन सा सही है। आपको प्रश्न देखते हुए चलना है। ये कृषि, उत्तर प्रदेश की कृषि से संबंधित प्रश्न है आपके सामने। ठीक है, हर एक सब्जेक्ट जो आयोग ने कमेंट किए हैं उसके माध्यम से टीम के द्वारा एक बेहतर गुणवत्तापूर्ण टेस्ट सीरीज आपको उपलब्ध कराई गई है। आप इस क्रैश कोर्स से ज्वाइन हो सकते हैं। पूरी टेस्ट सीरीज देखने के बाद इसका फुल जो है आपका पीडीएफ सोल्यूशन भी हम उपलब्ध कराएंगे। तो ये सारी चीजें आपको सब कुछ मिल रही हैं। क्वेश्चन देखते हुए पांचवे का जवाब हम देखते हैं। पांचवे का जवाब अगर आपने चुना है सी तो आप होते हैं एकदम सही। पहला, दूसरा और चौथा कथन सत्य है, लेकिन तीसरे कथन में देखें उत्तर प्रदेश में चीनी मिलों की संख्या, तो आपको याद होगा महाराष्ट्र भी है। अगला है छठा नंबर प्रश्न आपके सामने। छठा नंबर कह रहा है सूची एक को सूची दो से मिलान करें। कुछ इधर आपके उत्तर प्रदेश में स्थित एक तरीके से स्थल है और कुछ जिले दिए गए हैं, तो ये स्थल कहां पर हैं उनसे उनका मिलान कराना है। पहला कह रहा है चौरासी गुंबद, जामा मस्जिद, बौद्ध स्तूप और कामदगिरी पर्वत। इन चारों से संबंधित आपको सामने कुछ विकल्प दिखाई दे रहे हैं, इन्हीं की मैचिंग करानी है। चित्रकूट, कुशीनगर, मुरादाबाद, जालौन, इन चारों में चलिए फटाफट मैच कराइए और इन दिए गए विकल्पों में से अपना सही उत्तर आपको चुनना है। तो एबीसीडी आपको सामने दिख रहा है, आप जो भी है मतलब जहां पर भी बैठे हैं आराम से इस चीज को चुन सकते हैं। कौन सा इसमें विकल्प सबसे उचित है वह आप कहीं ना कहीं comment कर सकते हैं। बोलना चाहें तो भाई बोल भी सकते हैं, 120 प्रश्नों की है। तो अगर आप इसमें से चुनते हैं, देखो चौरासी गुंबद की अगर मैं बात करूं तो ये पड़ता है आपका जालौन में, ठीक है, पहले का चौथा हो गया, तो इसमें दो ही विकल्प बी और सी है। आगे देख लेते हैं, इसमें जो दूसरा है जामा मस्जिद आपका, जामा मस्जिद ये पड़ता है मुरादाबाद में, तो बी का आपका थ्री हो गया, तो ऑप्शन सी अगर आपने चुना है तो एकदम सही है, ठीक है, सी विकल्प इसका सही है। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। चूंकि आयोग ने मेंशन किया है उत्तर प्रदेश के बारे में, तो उससे संबंधित समस्त प्रश्न आपको उपलब्ध कराए जाएंगे, ठीक है। पूरा एक पार्ट वाइज इसमें डिवाइड है, जब आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि हर एक सेगमेंट पर हमारा फोकस है, टीम का फोकस है, अलग अलग सब्जेक्ट के एक्सपर्ट इसमें अपने प्रश्नों को शामिल कर रहे हैं।
पहला कथन कह रहा है प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय आय व प्रति व्यक्ति राज्य आय में अंतर निरंतर बढ़ रहा है। दूसरा कथन कह रहा है संपूर्ण देश की तुलना में कुल कर्मियों में कृषकों का प्रतिशत उत्तर प्रदेश में अधिक है। तीसरा कह रहा है संपूर्ण देश की तुलना में प्रति एक लाख जनसंख्या पर पंजीकृत कारखानों की संख्या उत्तर प्रदेश में अधिक है। कौन सा इसमें से सही है? तीनों में से आपको चुनना है कि कौन से कथन इसमें सही जा रहे हैं। तो फटाफट दिमाग लगाइए और इसमें से जवाब दीजिए। अगर आप इसका सही जवाब देते हैं तो समझ जाइए तैयारी आपकी सही दिशा में है। बस आपको टेस्ट सीरीज लेकर के और जो मटेरियल हम उपलब्ध कराना है इनको पढ़ के थोड़ा सा अपने आप को अपडेट कर लेना है, क्योंकि ये टेस्ट सीरीज अद्यतन पैटर्न पर है। तो अगर सही रणनीति आप बनाते हैं तो आपके लिए ये बहुत जरूरी है कि एक गुणवत्तापूर्ण टेस्ट सीरीज को आप सॉल्व करें। ठीक है, तो टेस्ट सीरीज के बारे में आप जरूर सोच सकते हैं इस पूरे क्रैश कोर्स के बारे में। इनमें से जिन्होंने विकल्प आपका चुन लिया है सी, ठीक है, सी विकल्प आपका कौन सा दिया है, एक और दो, तो वो एकदम सही होते हैं, क्योंकि तीसरा अगर देखें तो संपूर्ण देश की तुलना में प्रति एक लाख जनसंख्या पर पंजीकृत कारखानों की संख्या उत्तर प्रदेश में है। मैंने इससे पहले भी बताया कि आपकी जो मुंबई है इसको उद्योग नगरी के नाम से जाना जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में ये चीज़ें कहाँ पॉसिबल है। अगला प्रश्न आपके सामने है। अगला प्रश्न कह रहा है उत्तर प्रदेश जनहित गारंटी अधिनियम 2011, इससे संबंधित प्रश्न है। लोगों की प्रतिदिन की आवश्यकताओं से संबंधित सेवाओं की उपलब्धि एक सहज तरीके से होनी चाहिए, एक समयबद्ध तरीके से, तेरह चिन्हित सेवाओं की ब्रेक इवन आर्थिक सिद्धांत पर। इन चारों में से कूट में से इसका सही जवाब आपको चुनना है कि उत्तर प्रदेश जनहित गारंटी अधिनियम क्या प्रावधान करता है। ठीक है, सेवाओं की एक सहज तरीके से उपलब्धता होनी चाहिए, या जो सेवाएं हैं इनको एक समयबद्ध तरीके से उपलब्ध होना चाहिए, या तेरह चिन्हित सेवाओं की, या ब्रेक इवन आर्थिक सिद्धांत पर। इन चारों में से आपको जवाब चुनना है। अगर आप जवाब चुन रहे हैं कौन सा इनमें से, कौन सा जवाब आपका सही होगा? अगर आठवें प्रश्न का आप जवाब इनमें से चुन लेते हैं डी विकल्प चारों के चारों, तो एकदम आप सही हैं, क्योंकि इसमें जो कुछ कही गई हैं उत्तर प्रदेश जनहित गारंटी अधिनियम के बारे में वो सब कुछ इसमें चारों कथन लिखे गए एकदम सही है। तेरह चिन्हित सेवाएं या ब्रेक इवन आर्थिक सिद्धांत एक ही चीजें हैं। ठीक है, नौवां नंबर प्रश्न आपके सामने है, कह रहा है उत्तर प्रदेश में वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ सत्तासी, इन चारों में से आपको जवाब चुनना है। नौ नंबर प्रश्न का जवाब फटाफट दीजिए, बहुत जल्दी कमेंट करिए। आप UPPCS प्रीलिम्स तैयार कर रहे हैं तब भी आप इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करके फायदेमंद हो सकते हैं। ठीक है, टेस्ट सीरीज काफी गुणवत्तापूर्ण है, कहीं ना कहीं आपका लेवल ये जरूर बढ़ाएगी। तो नौ नंबर प्रश्न, नौ नंबर का जवाब अगर आप बी चुन रहे हैं तो बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश में वैकल्पिक ऊर्जा के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। ठीक है, 1983 में की गई थी, तो इस चीज को ध्यान रखें। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दस आपकी स्क्रीन पर है। सोनभद्र जनपद में निम्नलिखित धातुओं में से कौन सी पाई जाती है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर ज्ञात कीजिए। यूरेनियम, फिर आपका है एंड्यूसुलाइट, तीसरा है पायराइट, चौथा है डोलोमाइट। इन चारों में से आपको चुनना है कि कौन सा सोनभद्र जिले में पाया जाने वाली धातु है। ठीक है, तो इन चारों में से आप विकल्प देख सकते हैं और इन चारों में से चुनिए सोनभद्र जिले में कौन सी चीजें पाई जाती हैं। फटाफट जवाब दीजिए, आ रहा है तो भी comment करो, नहीं आ रहा तब भी comment करो, लेकिन comment आपको जरूर करना है। विकल्प अगर आप इनमें से देखें कि कौन सा सबसे बेस्ट है आपका, तो इसमें जो सेकंड आपका है, ठीक है, ये भी सोनभद्र में पाया जाता है एंडालूसाइट, तीसरा है पायराइट, ये भी आपका पाया जाता है, और चौथा जो इसमें एक तरीके से दे रखा है आपका डोलोमाइट, ये भी सोनभद्र में पाया जाता है। तो इसका विकल्प आपका जो सही होगा, यानी दूसरा, तीसरा और चौथा विकल्प भी है, यही आपका सबसे सही विकल्प है। अगले ओर बढ़ते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है, परिवार नियोजन किस सूची का विषय है? संघ सूची का, राज्य सूची का, समवर्ती सूची का या अवशिष्ट शक्तियों का? इन चारों में से आपको विकल्प चुनना है। परिवार नियोजन किसका विषय है? बहुत बढ़िया प्रश्न है, अगर सही जवाब आप दे लिए तो आप समझ जाइए कि आपको बस थोड़ी सी मेहनत करनी है टेस्ट सीरीज के माध्यम से। चलिए बताइए 11 नंबर का जवाब। अगर आप सी चुने हैं समवर्ती सूची तो एकदम सही है। थोड़ी सी इसके बारे में और जानकारी देख लीजिए, क्योंकि आप जानते हैं ना कि इसका तो जवाब हो गया परिवार नियोजन जो है यह समवर्ती सूची का विषय है, लेकिन अगर आपसे कभी जनगणना के बारे में पूछ ले, जनगणना या जनसंख्या जो है नियंत्रण, आपसे पूछ ले जनगणना जो है किसका जो है किस सूची का विषय है या जनसंख्या नियंत्रण किस, तो जनसंख्या नियंत्रण जो है यह संघ सूची का विषय है। जनगणना या जनसंख्या नियंत्रण यह संघ सूची विषय के अधीन आता है। और जनगणना के बारे में अगर मैं आपसे पूछूं कौन सा अनुच्छेद प्रावधान करता है, तो अनुच्छेद 246 जो आपका लिखा हुआ है, ठीक है, संविधान में, ये जनगणना से संबंधित है। याद रखिए जनगणना संघ सूची का विषय है, अनुच्छेद 246 में इससे संबंधित प्रावधान किए गए हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न फिर से आपसे इन्हीं सबसे संबंधित है, प्रश्न आपको पूरा दिख रहा होगा। अब इस प्रश्न को मैं पढ़ रहा हूं, आप जवाब दें। जनगणना आकलन रिपोर्ट प्रस्तुत करती है कि भारत विश्व का सबसे युवा देश है। वर्ष 2020 में भारतीयों की औसत उम्र क्या होगी? 27 वर्ष, 28 वर्ष, 29 वर्ष, 30 वर्ष। इन चारों में से बताइए कौन सा विकल्प सही है। प्रश्न संख्या 12, 12 का आपको जवाब देना है कि इन चारों में से कौन सा विकल्प आपका सबसे बेस्ट है। तो आप ये जानिए कि वर्ष 2020 में भारत की औसत उम्र 29 वर्ष होगी, इसलिए अभी भारत को युवाओं का देश कहा जा रहा है। ठीक है, भारत युवाओं का जो है देश है, क्योंकि औसत उम्र, उम्र जो होगी ये 29 वर्ष होने जा रही है 2020 में। तेरह नंबर प्रश्न स्क्रीन पर आपके दिख रहा है, 2001 से 2011 के मध्य उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात में वृद्धि क्या है? 1000 पुरुषों पर 20 महिलाओं की, 1000 पुरुषों पर 14 महिलाओं की, 1000 पुरुषों पर 60 महिलाओं की, 1000 पुरुषों पर 40 महिलाओं की। इन चारों में से बताएं अगर आप सेंसस पढ़ें, क्योंकि उत्तर प्रदेश सेंसस के बारे में उसने comment किया है तो जरूर पूछेगा। तेरह नंबर का जवाब क्या होगा? तेरह नंबर का जवाब आप सेंसस बार बार पढ़ते हैं और सेंसस पढ़ रहे हैं तो भाई जवाब आना कहीं ना कहीं स्वाभाविक है। बी नंबर विकल्प आपका एकदम सही है, एक हजार पुरुषों पर चौदह महिलाओं की बढ़ोतरी हुई है। अगला प्रश्न आपके सामने है, सर्वाधिक साक्षरता दर वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लक्षद्वीप, दादर नगर हवेली, ए और बी कोई नहीं। इन चारों में से आपको विकल्प चुनना है। चौदह नंबर का जवाब आप बताइए और चौदह नंबर का जवाब अगर आप ए चुन रहे हैं तो एकदम सही है, लक्षद्वीप है, क्योंकि लक्षद्वीप जो आपका है इसकी अगर मैं बात करूं एक तरीके से साक्षरता दर की, तो लक्षद्वीप की साक्षरता दर बयानवे, बानवे दशमलव अट्ठाईस परसेंट है, ninety two point two eight percent इसकी पूरी की पूरी है। वहीं दागर अगर मैं इसकी बात करूं दादरा एवं नागर हवेली की या दादर नागर हवेली की, तो इसकी जो है यह सतहत्तर दशमलव छः पाँच है, सतहत्तर दशमलव छः पाँच परसेंट इसका एक तरीके से है। तो कहीं ना कहीं ये कम हुआ, लक्षद्वीप आपका बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और ये आप जान लीजिए, अगर आपसे ये सवाल पूछ ले सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है, तो सर्वाधिक साक्षर जिलों की अगर मैं बात करूं तो ये मिजोरम का एक जिला है, ठीक है, मिजोरम राज्य का एक जिला है और जिसका नाम है सरचीप। सरचीप जो आपका जिला है ये सर्वाधिक साक्षर जिला है। तो समझ गए, कई इंफॉर्मेशन आपको मिल गई। पंद्रह नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, पारिस्थितिकी पदछाप के माप की इकाई क्या है? भूमंडलीय हेक्टेयर, नैनोमीटर, क्यूबिक टन, इनमें से कोई नहीं। इन चारों में से आपको जवाब देना है कि पारिस्थितिकी पदछाप के माप की इकाई क्या है। पंद्रह नंबर का जवाब आपको देना है और पंद्रह नंबर का जवाब जो आप, अगर आपने क्या चुना है, विकल्प ए चुन लिया है भूमंडलीय हेक्टेयर, तो बहुत बढ़िया है क्योंकि यही जवाब है। देखो पारिस्थितिकी जो पदछाप होती है, ठीक है, इसका अर्थ होता है कि एक मनुष्य जीवन पूरे संपूर्ण जीवन में अपने, ठीक है, उसको जीवित रहने के लिए या वो कितनी मतलब न्यूनतम से न्यूनतम भूमि उसको चाहिए ही चाहिए, इसको पारिस्थितिकी पदछाप कहते हैं, ठीक है। तो भूमंडलीय हेक्टेयर में इसको देखा जाता है। अगली बात करते हैं, प्रश्न नंबर 16 आपकी स्क्रीन पर है। 16 नंबर आपसे पूछ रहा है, 50 से अधिक देशों द्वारा समर्पित संयुक्त राष्ट्र का मौसम परिवर्तन समझौता कब लाया गया? उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौहत्तर, इन चारों में से आपको विकल्प, विकल्प चुनना है। मौसम परिवर्तन समझौता संयुक्त राष्ट्र का कब आया? 16 नंबर प्रश्न का जवाब दीजिए। जहां पर भी हैं comment करना चाहते भाई comment करते रहो, बोलना चाह, चाहते हो बोलते रहो। देखिए अगर इसमें आपने चुन लिया है कौन सा उन्नीस सौ चौरानवे, तो एकदम सही है क्योंकि 1994 की ही बात है और वो भी डेट थी 21 मार्च, 21 मार्च उन्नीस को संयुक्त राष्ट्र मौसम परिवर्तन समझौता लेकर आया था। इसमें 50 से अधिक देश जो है शामिल थे। अगला है सत्रह नंबर प्रश्न है, उद्यानों से संबंधित है। औरंग राष्ट्रीय उद्यान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन कह रहा है औरंग राष्ट्रीय उद्यान त्रिपुरा में अवस्थित है। दूसरा बोल रहा है औरंग राष्ट्रीय उद्यान को राजीव गांधी औरंग राष्ट्रीय उद्यान के रूप में भी जाना जाता है। तीसरा विकल्प बोल रहा है इसे वर्ष 2016 में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया था। कौन सा इनमें से सही है? चलो फटाफट comment करिए। सत्रह नंबर का आपको जवाब देना है और सत्रह नंबर का विकल्प अगर आप डी चुन लेते हैं तो एकदम बेस्ट है इनमें से जो चीजें हैं, क्योंकि ये जो है औरंग राष्ट्रीय उद्यान ये आपका कहाँ है? ये असम राज्य में पड़ता है। औरंगा भाई, ठीक है, असम राज्य के अगर मैं जिला कहूँ तो जिले का नाम है इसका सोनितपुर। सोनितपुर में यह जो है जिले में यह पड़ता है और ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर में, ठीक है, असम में ब्रह्मपुत्रा जाती है तो उसके उत्तर में यह पड़ता है, ठीक है। ब्रह्मपुत्र मान लीजिए ऐसे जा रही है तो इसके वो आप ऊपर की ओर देखेंगे, उत्तर साइड ओर देखेंगे तो वहां पर यह पड़ता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और दूसरी चीज इसमें 2016 में राष्ट्रीय उद्यान दर्जा नहीं, इसको उन्नीस सौ निन्यानवे में ही राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिल चुका था, ठीक है, तो कोई कथन इनमें सही नहीं है। 18 नंबर प्रश्न आपसे बोल रहा है भारत में नई जनसंख्या नीति कब लाई गई? 1990, 2005, 2000, 1995। प्रश्न के स्तर बहुत ही अच्छे हैं, मैं बार-बार कह रहा हूं, ये टेस्ट सीरीज बहुत ही मानकपूर्ण है अपने आप में। अभी आप और प्रश्नों को देखेंगे समझ जाएंगे। 18 नंबर का जवाब दीजिए। विकल्प अगर आप चुनते हैं कौन सा? सी, 2000 में यह नीति आई थी, भारत में नई जनसंख्या नीति 2000 में आई थी। 19 नंबर प्रश्न मैचिंग से फिर से आ गया है। कुछ आपके जो है एक तरीके से इधर आपको योजनाएं दी गई हैं और उनसे संबंधित सन इधर दिए गए हैं, इन दोनों का मिलान करना है। कृषि मूल्य आयोग, नवीनीकृत सार्वजनिक वितरण प्रणाली, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली और अंत्योदय योजना, सभी के बारे में यहाँ पर उसने comment किया है। मतलब सामने आपके विकल्प दिख रहे हैं, जून उन्नीस सौ बानवे, जून उन्नीस सौ सत्तानवे, दिसंबर दो हज़ार, उन्नीस सौ पैंसठ, इन चारों में से आपको योजनाओं को मिलाना है और फिर जवाब चुन, चुनना है। चलिए ध्यान से देख लीजिए और ध्यान से देखकर ही आप जवाब दीजिए कि इसका कौन सा विकल्प सबसे उचित हो सकता है, ठीक है। तो आप अगर आपने कृषि के बारे में पढ़ रखा है तो आप तुरंत दिमाग जाएगा, क्योंकि ये जो कृषि मूल्य आयोग है यह 1965 में बना था, 1965 में, यानी ए का विकल्प चार, अब बी और सी दोनों में है। थोड़ा सा आगे और बढ़ते हैं इनमें से, तो दूसरी चीज़ देखें, ये जो नवीनीकृत सार्वजनिक वितरण प्रणाली आई थी, ये बात है जून उन्नीस सौ बानवे की, यानी बी का ए हो गया, तो बी वाला विकल्प अगर आपने चुना है तो यही आपका एकदम उत्तम जो है सर्वोत्तम विकल्प है। बीस नंबर प्रश्न है, शब्द छिपा भूख किसको जो है संदर्भित करता है? सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी, फिर है आपका दूर दराज के क्षेत्रों में व्यापक तत्व, अगला है भोजन तक पहुंच की कमी, फिर अगला है खाद्य पदार्थों की बेहुदा खपत। इन चारों में से आपको बताना है कि छिपा भूख का अर्थ क्या है। देखो इन चारों में से जवाब जो सही है, अगर ये विकल्प चुन लेते हो तो एकदम सही है, क्योंकि छिपा भूख का मतलब होता है सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी। अगला प्रश्न आपसे है, अभी बार बार सुनने हैं, पांच ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था के लिए भारत को 2024-25 तक कितने प्रतिशत की विकास दर चाहिए? आठ प्रतिशत, आठ दशमलव पांच प्रतिशत, नौ दशमलव पांच प्रतिशत, नौ प्रतिशत। इन चारों में से कितनी विकास दर भारत अगर हासिल कर ले तो 2024-25 तक पांच ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था भारत बन जाएगा। 21 नंबर प्रश्न का आपको जवाब देना है। 21 नंबर का प्रश्न अगर आप चुनते हैं विकल्प कौन सा, इनमें से डी, तो आप होते हैं सही। थोड़ा सा इसके बारे में जानें, जो लंदन में एक वित्तीय संस्थान स्थित है, ठीक है, उस एजेंसी का नाम एक तरीके से है आपका आई अर्नेस्ट बोलते हैं, E R N S T, I Ernst and Young इस कंपनी का पूरा नाम है। तो इसके एक तरीके से जो सचिव हैं, ठीक है, उन्होंने बताया कि भारत को अगर जो है 2024-25 तक पांच ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बननी है तो भारत को लगातार, ठीक है, एक तरीके से जो वृद्धि दर होनी चाहिए ये 9% की वृद्धि दर के साथ भारत को आगे बढ़ना होगा। आगे हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, 22 नंबर प्रश्न। 22 नंबर प्रश्न कह रहा है, वर्ष 2017-18 में भारत के शीर्ष पांच निर्यात स्थलों का सही क्रम क्या है? पहला बोल रहा है चीन, USA, UAE, Singapore, Hong Kong. B विकल्प बोल रहा है यूएई, चीन, सिंगापुर, यूएसए, हांगकांग। निर्यात स्थल कौन कौन से हैं शीर्ष 2017-18 को लेकर है। अगला कह रहा है यूएसए, फिर यूएई, फिर हांगकांग, फिर चीन, फिर सिंगापुर, फिर बोल रहा है यूएसए, हांगकांग, यूएई, चीन, सिंगापुर। अगर आपने रिपोर्ट ये पढ़ी होगी तो आप इसका जवाब देने में एकदम अपने आप को सहज महसूस कर रहे होंगे। अगर नहीं पढ़ी है तो कोई बात नहीं, हम इसके जो मटेरियल जो है आपको उपलब्ध कराएंगे, उसमें कहीं ना कहीं ये चीज़ें उनके बारे में होगा ज़रूर, क्योंकि व्यापार के बारे में आपसे comment किया है तो सवाल होगा। 22 नंबर का जवाब विकल्प सी चुन रहे हो, एकदम सही है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। प्रथम पंचवर्षीय योजना भारी उद्योगों, लौह और इस्पात, इस्पात उद्योग पर केंद्रित थी। बी विकल्प बोल रहा है द्वितीय पंचवर्षीय योजना हरित क्रांति की साक्षी बनी। कौन सा इनमें से सही है भाई? चलो चारों में से विकल्प चुनिए और फटाफट जवाब दीजिए। तेईस नंबर का जवाब अगर आप कौन सा विकल्प चुन रहे हैं तो सही हो सकते हैं। तेईस नंबर का जवाब अगर आप विकल्प चुनेंगे इनमें से डी, तभी आप सही हो पाएंगे, क्योंकि बोल रहा है प्रथम पंचवर्षीय योजना भारी उद्योगों, लौह और इस्पात उद्योग पर केंद्रित थी। क्या ऐसा था?
प्रथम जो आपकी ये पंचवर्षीय योजना आई थी ये हेराल्ड मॉडल पर आधारित थी, आपको याद होगा ना, हेराल्ड वृद्धि मॉडल पर आधारित थी, ठीक है, समृद्धि बोल सकते हैं, हेराल्ड समृद्धि मॉडल पर आधारित थी। और इस योजना का जो लक्ष्य था, सबसे पहले भारत में कृषि और सामुदायिक विकास यहीं लेकर चला गया था। कृषि एवं सामुदायिक विकास को ही सबसे पहले बढ़ावा दिया गया जब आपकी जो है प्रथम पंचवर्षीय योजना आई। द्वितीय पंचवर्षीय योजना की बात करें तो उसमें ये भारी उद्योग, लौह और उस जो है इस्पात उद्योग पर केंद्रित द्वितीय जो आपकी पंचवर्षीय योजना आई उसमें सब कुछ रहा, ठीक है। तो ये चीज आप समझ गए होंगे, क्योंकि द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित थी, तो इसमें बहुत सारे आपके जो है संयंत्र थे, जैसे दुर्गापुर में देखा जाए, ठीक है, लौह का कारखाना स्थापित हुआ इस्पात से संबंधित, ये उस समय ब्रिटेन के सहयोग से हुआ था। भिलाई में देखें तो अमेरिका के सहयोग से बना, राउरकेला में देखें तो जो है जर्मनी के सहयोग से बना, ठीक है। इन सभी में स्टील के प्लांट लगाए गए थे। अगली चीज़ जैसे इसमें दिया है कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना हरित क्रांति की साक्षी बनी, ठीक है। उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ की बात है जब ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल रहा है, तो आप समझ सकते हैं इसमें कि ये भी कथन आपका सही नहीं है। अगला प्रश्न फिर से आपका है, बैंकिंग से संबंधित है। बैंक कुछ कूट दिए, पहली सूची में कुछ दिया है, समितियां दी हैं, ठीक है, और उन समितियों ने किन पर कार्य किया, किन के लिए वो समिति बनी थी, इन सभी का आपको मिलान कराना है। चलैया समिति उन्नीस सौ बहत्तर में बनी, केलकर समिति दो हज़ार दो में, तेंदुलकर समिति और नरसिम्हन समिति, इन चारों में से किसने किस पर काम किया, किसके लिए कौन सी समिति बनाई गई थी, तो इसका जवाब आपको देना है, ठीक है। बैंकिंग सुधार से कौन रही गरीबी की माप से वैट तथा सेवा कर लगाने का, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष करों का विस्तार तथा सभी प्रकार के कर रियायतों को। चलिए फटाफट इसका जवाब comment करिए, कौन सा इसमें से विकल्प सही है, आप कौन सा जवाब दे रहे हैं ये भी देखते रहिए, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मन में आपके आ गया होगा, चलो मैं बताता हूँ कि चीज़ें ध्यान दीजिए। देखो ये जो चलैया समिति उन्नीस सौ बहत्तर वाली है, इसने अप, इस, ये बनाई गई थी बैट तथा जो है सेवा कर लगाने का इसने सुझाव दिया था अपनी जब रिपोर्ट प्रस्तुत की। केलकर समिति के बारे में बात करें तो केलकर समिति आपकी बहुत ही फेमस है, ये दो हज़ार दो की बात है केलकर समिति को लेकर के। ये आपकी प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष करों का, ठीक है, विस्तार इसने सभी प्रकार के कर से संबंधित तमाम जानकारियां दी थी। तो पहले का हो गया तीसरा और दूसरे का होता है आपका चौथा, पहले का तीसरा दूसरे का चौथा, बी विकल्प है, तो बी विकल्प आंख बंद करके हम मार देते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने है पच्चीस नंबर का, कह रहा है किस देश को एडीबी ने आपातकाल ऋण के रूप में एक बिलियन डॉलर अमेरिकी अमेरिकी डॉलर की मंजूरी दी? अफगानिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान। हालत तो बेचारे की पाकिस्तान की खराब ही है इस समय।
हर जगह दौड़ रहा है, तो आप समझ गए होंगे इसका सही विकल्प आपका पाकिस्तान है। पाकिस्तान को ही एडीबी ने, ठीक है, यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने आपातकालीन ऋण के रूप में एक बिलियन डॉलर की मंजूरी दी है। समझ गए, भिखमंगा इस समय यही बना है। 26 नंबर प्रश्न आपके सामने है, अमीर खुसरो के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कह रहा है वह निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। बी कह रहा है उन्हें कव्वाली का जनक माना जाता है। सी कह रहा है उन्होंने ध्रुपद का आविष्कार किया। तो इन चारों में से आपको जवाब चुनने हैं। पहला विकल्प कह रहा है केवल एक और दो, दूसरा कह रहा है एक और तीन, तीसरा कह रहा है दो और तीन, चौथा कह रहा है एक दो और तीन। इन चारों में से कौन सा विकल्प आपका सबसे बेस्ट है ये आपको जवाब देना है। तो 26 नंबर का जवाब क्या हो सकता है, फटाफट comment करें। 26 नंबर का जवाब अगर आप चुनते हैं विकल्प ए तो एकदम सही है, ठीक है, एक और दो। वो निजामुद्दीन औलिया, औलिया के शिष्य थे, ये बात एकदम सही है, और इन्हें कव्वाली का जनक माना जाता है, ये भी सही है। अब ध्रुपद का आविष्कार इन्होंने नहीं किया था यार, तबला का आविष्कार किया था, तो ठीक है, ये भी इसीलिए कथन नहीं सही होता। अगला है 27 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, किस प्रसिद्ध संत को चिराग दिल्ली कहा जाता है? निजामुद्दीन औलिया, शेख बुरहानुद्दीन गरीब, बाबा फरीद, नसीरुद्दीन महमूद। इन चारों में से आपको जवाब चुनना है 27 नंबर का, कौन सा ऐसा संत रहा जिसको चिरागे दिल्ली कहा जाता है? ठीक है, तो चिरागे दिल्ली किसको बोला जाता है? नसीरुद्दीन महमूद को। ठीक है, विकल्प डी चुन लेते हैं तो एकदम सही होते हैं। नसीरुद्दीन जो महमूद था इसको चिरागी दिल्ली यानी दिल्ली का चिराग बोलते थे, ठीक, और ये चिश्ती संत हैं, समझ गए ना, ये चिश्ती संत हैं। और बाकी अगर इसके बारे में बात करूं शेख बुरहानुद्दीन गरीब के बारे में, तो दक्षिणी भारत में चिश्ती सिलसिले का जो है एक तरीके से प्रारंभ इन्हीं के को श्रेय जाता है। अगर आपसे प्रश्न पूछ ले कि दक्षिण भारत में जो है जो ये चिश्ती सिलसिले का प्रारंभ किसने किया, तो शेख बुरहानुद्दीन गरीब ने किया था। ठीक है, निजामुद्दीन औलिया जो है ये विकल्प ए में जिसके बारे में वर्णन है, इनको महबूब इलाही कहा जाता है, इनका जो नाम है ये महबूब इलाही है। ठीक है, बाबा फरीद गजिए शंकर नाम से प्रसिद्ध थे। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। 28 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, गुरलुक जो है गुलरुखी उपनाम से कौन शासक फारसी में कविताएं लिखता था? बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी, इनमें से कोई नहीं। इन चारों में से आपका जवाब चुनना है आपको, और कौन सा जवाब आपका बेस्ट होगा वो चीज़ देना है। ठीक है, सिकंदर लोदी के बारे में अगर आप जानते हैं तो एकदम सही जवाब देंगे, बी यही है। गुलरुखी उपनाम से, गुलरुखी उपनाम से यही सिकंदर लोदी एक ऐसा शासक है जो फारसी में कविताएं लिखता था। 29 नंबर फिर से कूट आपके सामने है। ठीक है, कुछ भक्ति संप्रदाय दिए गए हैं, उनका जो है मिलान करना है कि उनको चलाने वाले कौन-कौन से संस्थापक रहे हैं। इधर सूची एक में संस्थापकों का नाम है, सूची बी में संप्रदायों का नाम है, जैसे शंकरदेव, जगजीवन, लालगिन या लालबेग, गोविंद प्रभु। और जो दूसरी सूची है इसमें भक्ति संप्रदाय जैसे महानुभाव पंथ, अलखनामी, सतनामी, एक शरण धन, इन चारों में से आपको जवाब चुनना है, मैचिंग करानी। चलो भाई फटाफट मैचिंग कराओ और बताओ कि इसका कौन सा विकल्प एकदम सही है। चारों आपको दिख रहे हैं विकल्प, अब आपको दिमाग लड़ाना है कि इनमें से कौन सा आपका सही है। उनतीस नंबर का जवाब आपको देना है, ठीक है। चलो जवाब दिमाग में आ गया होगा, आ गया है तो comment भी कर दो। इसमें देखो जो ये शंकर देव है ना, ये एक शरण धर्म चलाए थे, ठीक है। तो एक का हो गया आपका चौथा, यानी ए बी में से अपना कोई एक होना है। जो बी आपका दिया है एक तरीके से जगजीवन के बारे में, तो इन्होंने सतनामी धर्म को लेकर के सारी चीजें इनके द्वारा चलाई गई, तो बी का हो जाएगा आपका दूसरा, यानी बी विकल्प आपका एकदम सही होता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तीस नंबर फिर से वही चीजें हैं, मिलान, ठीक है। यहाँ पर कुछ तमिल साहित्य एक तरीके से दी गई हैं और उनके बारे में किसके बारे में क्या वर्णन है उसका मैच कराना है। पहली है आपकी तिरुक्कुरल, कुरल, दूसरी है तोलकाप्पियम, तीसरी है शिल्पाधिकारम और चौथी है मणिमेखलय। इनमें किनका वर्णन है? प्रेम कथा है कि दर्शन है कि वाणिक कथा है कि व्याकरण है, इन चारों में से आपको जवाब चुनना है। तो इसका मैचिंग बताएं, क्योंकि आप जानते हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। संगम साहित्य आपका पीसीएस का एक बहुत अच्छा पार्ट है, इससे संबंधित सवाल हमेशा होते हैं, इसीलिए टीम के द्वारा इस पेपर में आपको देखने को मिल रहे हैं। चलिए इसका जवाब अगर आपने comment क्या किया है, विकल्प आपने चुना है डी, तो एकदम आप सही होते हैं। जो ये आपके तिरुक्कुरल थे, ये जो आपका एक तरीके से ग्रंथ है, ठीक, किताब है, साहित्य है, ये दर्शन के बारे में सब कुछ आपको सूचनाएं उपलब्ध कराता है। तोलपाक्यम ये क्या है? ये आपका व्याकरण से संबंधित है, समझ गए ना। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। इकतीस नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है, मरुस्थलीकरण के विरुद्ध संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन, कन्वेंशन यानी यूएनसीसीडी के कॉप ट्वेंटी फोर, कॉप फोर्टीन की मेजबानी हाल ही में भारत द्वारा की गई। इस सम्मेलन का केंद्रीय विषय क्या था, किस पर यह सम्मेलन हुआ? ए बोल रहा है restore forest and sustain tomorrow, B है restore land and sustain future, C है रिवर्स लैंड डिग्रेडेशन और डी बोल रहा है combating climate change through reversing desertification. चलिए चारों में से आप जवाब बताइए कि इसका जो है थीम एक तरीके से केंद्रीय विषय क्या रहा है, कॉप फोर्टीन का केंद्रीय विषय क्या था, बताओ भैया, फटाफट जवाब देना है। अगर विकल्प आपने चुन लिया है बी तो एकदम आप शांत हो सकते हैं, क्योंकि इसमें बी विकल्प ही आपका उचित है। जो थीम थी इसकी restore land and sustain future, ये कहाँ आयोजित हुआ था भैया? ये दो सितंबर से तेरह सितंबर के बीच में आपका यहाँ पर अपने उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में जो है हुआ था, समझ गए ना। चलिए दिल्ली घोषणा पत्र में इसके बारे में जो है जिक्र किया गया था, तो इसलिए इसका जो है भारत ने आयोजन किया। अधोलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिए, ठीक है। जास्कर पर्वत पर्वत श्रृंखला, धौलाधर पर्वत श्रृंखला, लद्दाख पर्वत श्रृंखला, काराकोरम पर्वत श्रृंखला, चार श्रृंखलाएं दी हैं। इनका करना क्या है कि दक्षिण से उत्तर की ओर, यानी नीचे से ऊपर की ओर बढ़ते हुए आपको इनको अरेंज करना है कि कौन सी श्रेणी कहां पर मिलती है, यानी सबसे कम ऊंचाई, फिर उससे ज्यादा, फिर उससे ज्यादा, उससे ज्यादा। चलो बताओ इसमें फटाफट बताओ कौन सी श्रेणी कहां पर आएगी। बत्तीस नंबर का जवाब आपको सही विकल्प बताना है, और सही विकल्प जब आप दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ेंगे ना, जैसे मान लो कि मैं नीचे से ऊपर की ओर बढ़ रहा हूं, तो सबसे पहले आपको मिलेगी ये धौलाधर मिल जाती है, ठीक है, सबसे पहले धौलाधर मिल जाएगी। धौलाधर के जस्ट ऊपर बढ़ोगे तो आपको ये जास्कर रेंज मिल जाएगी, ये याद होगा ना, तीन श्रेणियां ये, ठीक है, ये जास्कर रेंज मिल जाती है। और जास्कर से जैसे आप बढ़ते हो तो लद्दाख रेंज आपको मिलने लगती है, ठीक है, और लद्दाख से जब आप ऊपर बढ़ते हो तो यहाँ पर आपको मिलती है काराकोरम, ठीक है, यहाँ पर आपको मिल जाएगी काराकोरम। तो आप दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ेंगे तो इस तरीके से, यानी धौलाधर पहले होगी, फिर आपकी जास्कर होगी, और जास्कर के बाद फिर आपकी बाकी जो दो के बारे में मैंने जिक्र किया उनके, यानी ए विकल्प आपका एकदम सही है। आगे बढ़ते हैं, बत्तीस के बाद तैंतीस नंबर। कुछ दर्रे हैं आपके, दर्रों को जो है किस प्रदेश में स्थित है उनसे मैच कराना है। बुमला, फिर जेलेपला, मोलिंगला और शिपकीला। ला मतलब होता है रास्ता, दर्रा इनको बोलते हैं, पहाड़ी भाषा में ला का अर्थ होता है रास्ता या दर्रा। अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, इन चारों में से चलो मैच कराओ। तैंतीस नंबर का जवाब फटाफट बताओ, दर्रे वर्रे तो रटे होंगे ना, चलो जवाब बताओ फटाफट बताओ भैया, इनमें से कौन सा सही है। चलो देखते हैं कौन कौन सही बोला है। इसमें ए विकल्प जो है बुमला, ये बुमला पड़ता है आपका अरुणाचल प्रदेश में, एकदम जस्ट सामने, यानी वन का वन। जेलेपला अगर आपसे पूछा जाए तो जेलेपला आपका पड़ता है कहाँ पर, ये पड़ जाता है आपका सिक्किम में, तो बी का थ्री हो जाएगा, ठीक है। अगला देखें मोलिंगला के बारे में, तो मोलिंगला आपका पड़ जाता है यहाँ उत्तराखंड में, ठीक है, और सिपकीला बाकी बचा आपका कौन सा हो गया, हिमाचल प्रदेश। तो इनमें से विकल्प अगर आपने बी चुना था तो एकदम हो गए सही। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, तैंतीस के बाद जो है चौंतीस नंबर प्रश्न, ठीक है। इसमें एक बात ध्यान रखिएगा कि एक क्वेश्चन आपका ढाई अंकों का है, ठीक है, और अगर आप तीन क्वेश्चन गलत करते हैं तो एक जो ये सही ढाई अंक कर रहे हैं ना, इसके अंक कट जाएंगे, नेगेटिव मार्किंग है, ये ध्यान रखना है। चौंतीस नंबर है, लेकीमा तूफान किस देश से संबंधित है? जापान, इंडोनेशिया, चीन, थाईलैंड, इन चारों में से आपको विकल्प चुनना है। चौंतीस नंबर का जवाब आप बताइए कि लेकीमा तूफान अभी हाल ही में कहां पर रहा भाई? तो लेकीमा तूफान, क्योंकि ये करंट का आपका एक तरीके से टॉपिक है, जियो के अंतर्गत आ रहा है, तो आपको ध्यान होगा कि ये जो चीन में अभी आया था, ठीक है, चीन में ये आया था, और कब? तो ये बात है अगस्त की, अगस्त में 2019 में ये तूफान चीन में आया था, चौंतीस नंबर। और इस तूफान की अगर बात की जाए तो 240 किलोमीटर पर आवर की हिसाब से इसकी स्पीड थी, तो आप समझ सकते कितना खतरनाक रहा होगा। अगला है, निम्न जनजाति समूहों में से कौन झूमिंग कृषि करते हैं? ठीक है, झूमिंग कृषि भोटिया, खासी, संथाल, टोडा, उत्तर प्रदेश की जनजातियां एक तरीके से हैं, इनमें से आपको बताना है, ठीक है। भारत से संबंधित भी आपसे जनजातियों के बारे में पूछेगा, तो ये टॉपिक कहीं ना कहीं उन्हीं से संबंधित प्रश्न है। इन चारों में से बताओ भैया कि जो है ये झूमिंग खेती कौन करता है? कृषि, क्योंकि उत्तर प्रदेश भारतीय कृषि के बारे में व्यापक रूप से आपसे संबंधित प्रश्न पूछेगा और टॉपिक भी उसने मेंशन किया है। नोट्स में इसके बारे में काफ़ी कुछ आपको दिया गया है। पैंतीस नंबर का बताइए जवाब। पैंतीस नंबर का जवाब अगर आपने चुना है बी जन यानी खासी जनजाति, तो आप एकदम सही है, क्योंकि खासी जनजाति के द्वारा जो है यह स्थानांतरित कृषि यानी झूमिंग कृषि की जाती है। अगला फिर से मैचिंग नदी और उद्गम से संबंधित है। रामगंगा, शारदा, ये अकाली, चंबल, महानदी, सिहा। अभी इनका उद्गम स्थल कहाँ है? सिहावा पर जो है पहाड़ी, मिलान हिमानी, दूधा टोली श्रेणी और महू। इन चारों में से आराम से आप देखिए कौन सा इसमें सही है और फिर आपको उसका जवाब देना ही देना है। चलिए बताइए इसमें से कौन सा जवाब आपका एकदम परफेक्ट है, वो जवाब आपको देना है। बताइए कौन सा जवाब इसमें से सही है, आपको वो जवाब आपको देना है कि इसमें से हमारा कौन सा विकल्प सबसे उचित होगा। चलिए बताइए भाई, जवाब दीजिए भाई, फटाफट जवाब देते रहिए आप लोग, कौन सा इसमें से सही होगा। चलिए कोई नहीं, मैं बताता हूं इसमें कौन सा विकल्प आपका सही है। अगर आपने विकल्प चुन लिया है कौन सा, सी, तो आप एकदम सही हैं। क्यों? क्योंकि शारदा जो है ये मिलाप हिमानी से निकलती है, ठीक है। शारदा जो नदी है मिलाप, रामगंगी ये दूधा टोली से निकल जाती है, रामगंगा एक तरीके से, ठीक। बाकी जो आपकी बची दो नदियां हैं, इसमें एक आपकी ये चंबल हो गई, तो चंबल ये आपकी निकल जाती है वहां से महू मध्य प्रदेश वाला, ठीक है। और बाकी आपका एक हुआ ये महानदी के बारे में, तो महानदी आपकी यहाँ सिहावा पहाड़ी यानी कहाँ, छत्तीसगढ़ से निकलती है। तो ये चारों मैचिंग आपकी हो गई। अगले कथन पर निम्न कथनों पर विचार करें कि भारतीय जलवायु से संबंधित सवाल होंगे ही होंगे, उसी से प्रश्न है। भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून की तरह है। बी इसका एक तरीके से ये असर्शन है, ठीक है। फिर उसका रीजन दिया है, कथन है और कारण है, उन दोनों को देखना है कौन सा सही है, क्योंकि यूपीपीएससी इस तरीके के प्रश्नों को अपने हर एक प्रश्नों में शामिल कर रहा है। प्रीलिम्स में 2019 में तो अच्छा खासा था, ठीक है। चलिए इसमें बताइए, पहला कथन आपसे बोल रहा है भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून की तरह है, और बी बोल रहा है भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीचों बीच अवस्थित है। कौन सा इसमें से? कथन ए तथा आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता या नहीं करता। इन चारों विकल्पों में से बताओ भैया कौन सा विकल्प आपका सबसे उचित है। सैंतीस नंबर का आपको जवाब देना है, और सैंतीस नंबर का जवाब अगर आपने सी चुना है, ठीक है, तो एकदम सही है, क्योंकि सी विकल्प में आपका दिया है कि कथन ए तो सही है लेकिन इसका कारण आर गलत है। क्यों गलत है भैया, ये चीज आप जान लो, क्योंकि कह रहा है भारत उष्ण कटिबंधीय अक्षांशों के बीच जो है स्थित है। तो भारत की एक तो जलवायु भाई मानसूनी है, उष्णकटिबंधीय मानसून की तरह मानसूनी जलवायु हो गई। दूसरी चीज, भारत जो है, ठीक, इसमें अगर देखें कि क्योंकि अगर उष्णकटिबंधीय आप अक्षांश देखोगे ना, तो उष्ण जो कटिबंधीय अक्षांश शुरू होता है ये 23 डिग्री 30 मिनट से शुरू होता है, ठीक है, और कहाँ तक जाता है, 23 डिग्री 30 मिनट उत्तरी से लेकर ये दक्षिणी के बीच में विस्तार है, इसी को बोला जाता है उष्ण कटिबंधीय अक्षांश। लेकिन भारत का अगर आप देखो मुख्य भूमि का विस्तार तो 8 डिग्री 4 मिनट से शुरू होता है ना, कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ोगे तभी क्लियर होगा। 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट तक भारत का विस्तार है मुख्य भूमि का, तो कहाँ इसमें पढ़ने वाला हो गया, इसीलिए बी विकल्प आपका मतलब जो इसमें कारण कहा गया वो सही नहीं है। अगला है कीरू पनबिजली परियोजना किस नदी पर आधारित है? झेलम पर, रावी पर, चिनाब पर, सिंधु पर। इन चारों में से आपको विकल्प चुनना है। 38 नंबर का जवाब क्या होगा? कीरू पनबिजली परियोजना कहां पर है? अगर आपने विकल्प चुन लिया सी तो होते हैं एकदम एकदम सही, क्योंकि ये कीरू पनबिजली जो योजना है ये किश्तवाड़ जिला, ठीक है, वहां पर चिनाब नदी पर किश्तवाड़ जिले में यानी जम्मू कश्मीर में जो है स्थित है। अगला फिर एसर्शन है और फिर रीजन है, पढ़ते हैं क्या है। समशीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमि को bread basket of the world कहा जाता है। अगला फिर रीजन कह रहा है इस घास भूमि में चेरनोजम मिट्टी की प्रधानता होती है, इसलिए इसको जो है ब्रेड बास्केट ऑफ वर्ल्ड कहा जाता है। क्या दोनों सही हैं? अभी भैया इससे संबंधित एक जो है जो इसके घास मैदान पाए जाते हैं, समशीतोष्ण कटिबंधीय घास मैदान, इससे संबंधित प्रीलिम्स में भी ये क्वेश्चन आया था। तो उनतालीस नंबर का जवाब आप सभी से अपेक्षित है। चलिए बताइए इसका जवाब क्या होगा। बेस्ट आपको जो ऑप्शन लगता है, ठीक है। अगर आपने चुना है ए तो सही है, क्योंकि इसमें दोनों चीजें एकदम परफेक्ट मैच होती हैं। ये चेरनोजम मिट्टी की वजह से यहाँ पर गेहूं का उत्पादन बहुत बढ़िया होता है, ठीक है। चेरनोजम जो मिट्टी पाई जाती है इसकी वजह से गेहूं का उत्पादन यहाँ बहुत अच्छा होता है। अगला प्रश्न आपके है जलवायु से संबंधित है। निम्न बादलों में से किसको अनाथ बादल कहा जाता है? कपासी बादल को, अस्तरी कपासी बादल को, वर्षा अस्तरी बादल को या कपासी वर्षा बादल को? इन चारों में से अनाथ बादल कौन कहलाता है? चालीस नंबर प्रश्न है। देखो जो अस्तरी कपासी बादल होते हैं इनको अनाथ बादल कहा जाता है, ठीक है, बी विकल्प जो आपका दिया है। इकतालीस नंबर आपके सामने है। निम्नलिखित में मृदा अपरदन का कारण क्या है भैया? निर्वनीकरण, अत्यधिक पशुचारण, झूम कृषि, वृक्षारोपण। इन चारों में से विकल्प चुनो और मृदा अपरदन किस वजह से होती है इनका आपको जवाब देना है। इन चारों में से कौन सा सबसे बेस्ट है? चलिए जवाब दीजिए भाई। इकतालीस नंबर प्रश्न का जवाब आप सभी से अपेक्षित है, आना भी चाहिए। अगर बीओ एग्जाम के प्रिपरेशन को लेकर सोच सकते हैं तो सबसे बेस्ट टेस्ट सीरीज ये आपको है, ठीक है, ऐसे ही बारह टेस्ट सीरीज और फुल लेंथ की आपकी है। आप पूरी टेस्ट सीरीज देखोगे तो आपको एक क्वालिटी यहाँ पर मिलेगी, ठीक है, कि जो चीज़ें टीम PARIKSHA PLUS आपको प्रोवाइड कर रही है। देखिए इकतालीस नंबर का विकल्प अगर आप चुनते हो कौन सा, सी वाला, पहला दूसरा और जो तीसरा है, ये तीनों चीज़ें सही है। वृक्षारोपण से तो भैया मृदा अपरदन रुकता है, इसलिए थोड़ा सा इसमें ध्यान देना है। बयालीस नंबर फिर से है, कंपनी के स्थान दिए गए हैं एक सूची में, दूसरा वहां से कौन सा लौह अयस्क प्राप्त होता है, ठीक है, उनसे संबंधित क्षेत्र क्या है लौह अयस्कों की प्राप्ति से, ये चीज दिया। जैसे कंपनी है टेस्को, जमशेदपुर में है, बर्नपुर है, विशाखापत्तनम है, पारादीप इस्पात संयंत्र है, तो कहां से कौन सा प्राप्त होता है इसके बारे में मैच कराना है। बयालीस नंबर का जवाब आप सभी से अपेक्षित है, तो बयालीस का जवाब दीजिए। देखिए भैया सोच लिए ना आप लोग, चलो मैं भी कुछ चीजें बता रहा हूं, ध्यान दीजिए। इसमें जो टेस्को है ना, टेस्को ये आपकी यहां नोआमुंडी, इससे जो है अयस्क, लौह अयस्क प्राप्ति क्षेत्र है। तो जमशेदपुर जो टाटा, जमशेदपुर में टेस्को की कंपनी है, उसको यहां इस क्षेत्र से लौह अयस्क पूरा का पूरा जाता है। अगर मैं बात करूं बर्नपुर को, तो बर्नपुर को जो है ये सिंहभूम झारखंड से हर एक चीजें प्रोवाइड की जाती हैं। अगली चीज विशाखापत्तनम, तो विशाखापत्तनम में सब कुछ ये बैलाडीला जो छत्तीसगढ़ वाला है पोर्शन ना, यहाँ से लौह अयस्क प्राप्ति का बहुत बड़ा क्षेत्र है। पारादीप इस्पात संयंत्र के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये आप जानते ही हैं क्योंझर, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तैंतालीस नंबर कह रहा है कापर उत्पादक देशों का सही क्रम को चुनिए। चीन पेरू चिली, चीन चिली चीन पेरू, चिली पेरू चीन, पेरू चिली चीन, इन चारों में से कौन सा विकल्प आपका सबसे बेस्ट है, तो इसको आपको बताना है। तैंतालीस नंबर का जवाब अगर आप बी विकल्प चुन रहे हैं तो एकदम सही है, क्योंकि कापर का जो शीर्ष उत्पादन अगर देखा जाए तो ये चिली करता है, उसके बाद चीन का स्थान है और फिर पेरू का स्थान आता है। अगले और प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौवालीस नंबर प्रश्न स्क्रीन पर आपके दिख रहा है, निम्न निम्न में से कौन सी जलसंधि फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ती है? बाब अल मंडेब, ठीक है, बास्फोरस जलसंधि, हार्मुज जलसंधि, टॉरेस जलसंधि, इन चारों में से विकल्प आपको चुनना है, कौन सा सही है। चौवालीस नंबर का आपको जवाब देना है। चौवालीस का जवाब अगर आप चुनते हैं सी हार्मुज जलसंधि, तो एकदम सही है, क्योंकि हार्मुज जलसंधि जो है ये फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ती है। अगली बात अगर मैं अन्य के बारे में बात करूं, जैसे ये जो आपकी दी है बाब अल मंडेब, ये जलसंधि, ये जो है जलसंधि लाल सागर को अदन के सागर से जोड़ती है, ठीक है, लाल सागर को जो है अदन सागर से जोड़ती है, कौन सी, बाब अल मंडेब। और आगे बात करूं इसमें कि ये जो बास्फोरस जलसंधि है, ठीक है, ये काला सागर को आपके वहां मरमरा सागर से जोड़ती है, ठीक है। टॉरेस जलसंधि किसके किसके बीच में, ये अराफुरा सागर को पापुआ सागर से जोड़ती है, समझ गए ना सारे को। पैंतालीस नंबर प्रश्न कह रहा है निम्न में से कौन सी हिंद महासागर की गर्म जलधारा है?
बेंगुएला धारा, अल्गुहास, सोमाली धारा, फ्लोरिडा की धारा, इन चारों में से बताओ गर्म जल धारा, ठीक है, दो आपकी होती है, एक तो ठंडी जल धाराएं होती हैं, दूसरी आपकी गर्म जल धाराएं होती हैं। तो इनमें से हिंद महासागर की गर्म जल धारा कौन सी है, ये 45 नंबर आपको विकल्प में बताना है, 45 नंबर का जवाब देना है। तो आप पढ़े हैं तो जानते हैं बिल्कुल, अलगू जो आपकी अगुलहास है ये हिंद महासागर की क्या है, गर्म जलधारा है, ठीक है। 46 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर सामने है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन the story of my experiment with truth के बारे में सही नहीं है। पहला बोल रहा है या मूल रूप से अंग्रेजी भाषा में लिखा, लिखी गई थी। दूसरा बोल रहा है इसमें गांधी जी के बचपन से 1921 तक का जीवन शामिल है। तीसरा बोल रहा है इस, यह पुस्तक मूल रूप से दो खंडों में प्रकाशित, पहली 1927, दूसरी 1929। चलो इन तीनों में से बताओ गांधी जी की भैया पुस्तक है तो गांधी जी की पुस्तक के बारे में क्या कथन कौन सा कहा गया है तो उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। देखो अगर आप इसमें देखें मूल रूप से ये कह रहा है अंग्रेजी भाषा में लिखी गई, मूल रूप से भैया ये गुजराती में प्रकाशित हुई थी, ठीक है, मूल रूप से ये गुजराती भाषा में प्रकाशित हुई थी और इसको जो है 1940 में महादेव देसाई ने इसका अनुवाद किसमें, अंग्रेजी में किया था, समझ गए ना। तो मूल रूप से ये 1927 में और 29 में प्रकाशित हुई थी, बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, 47 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। भारत में ब्रिटिश राज के दौरान तिनकठिया प्रथा क्या थी? पहला बोल रहा है बिहार के किसानों द्वारा दिया जाने वाला एक प्रकार का किराया, बी बोल रहा है नील की अनिवार्य खेती, सी बोल रहा है एक प्रकार का तीर्थ कर जो किसानों द्वारा ब्रितानियों यानी ब्रिटिशर्स को दिया जाता था, चौथा बोल रहा है निम्नलिखित में से कोई नहीं। तिनकठिया क्या है भैया? तिनकठिया प्रथा के बारे में आप जानते होंगे, 47 नंबर जो प्रश्न है, ठीक है, तो तिनकठिया के बारे में आपको बताना है भैया। विकल्प दिमाग अगर बी चुन गया तो आप समझ गए। नील की ये अनिवार्य खेती, तिनकठिया जो है ये बिहार में, बिहार के जो किसान थे इन पर अंग्रेजों ने जबरदस्ती लगाया था, मजबूर किया था कि हर किसान के स्वामित्व में जितनी जमीन है, ठीक है, हर किसान के अंडर में जितनी जमीन है उस जमीन के तीन बटे बीस भाग पर उनको नील की खेती करना ही करना पड़ेगा। 48 नंबर प्रश्न कह रहा है, बहुत बढ़िया प्रश्न है, गांधी जी के आंदोलनों से आ गया। कह रहा है आंदोलन जो दिए हैं इनका सही कालाक्रमण जो है, कालानुक्रम क्या है उसको लगाना है, कौन सा पहले हुआ, कौन सा बाद, कौन सा उसके बाद, कौन सा सबसे बाद, इन चारों में से आपको चुनना है। चलो फटाफट जवाब दीजिए 48 नंबर का। 48 नंबर का जवाब आपसे आना अपेक्षित है क्योंकि गांधी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। किसके लिए? अगर आप यूपीपीएससी बीओ में बैठने जा रहे या यूपीपीएससी प्री देने की सोच रहे तो पढ़ना तो भैया इसको है ही है, ठीक है। 48 नंबर का जवाब देखो, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो चंपारण सत्याग्रह को अगर लिया जाए ना, तो चंपारण जो सत्याग्रह है ना, ये सबसे पहले कब आया? 1917 की बात है, 1917। फिर खेड़ा सत्याग्रह आप देखोगे, ठीक है, चंपारण के बाद आप देखोगे खेड़ा किसान सत्याग्रह, तो खेड़ा किसान सत्याग्रह था ये 1918 में आया, 1918 में खेड़ा आया। उसके बाद आया खिलाफत और असहयोग आंदोलन, ये 1920 और 21 में हुआ, 1900 जो है 20 और 21 में हुआ खिलाफत जो है आ और असहयोग और व्यक्तिगत जो ये चला आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये 1933 की बात है, ठीक है। तो खेड़ा 1918 में रहा। इसमें यहाँ पर जो है एक वो आपका छूट गया है, यहाँ चंपारण होना चाहिए, तो यही ए विकल्प आपका सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उनचास नंबर प्रश्न आपके सामने है। जैसे कह रहा है गुप्त अवधि में महिलाओं की सामाजिक स्थितियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। महिलाओं को आजीविका के स्वतंत्र स्रोतों की पहुंच से वंचित किया गया था। बी बोल रहा है विधवा के बलिदान का प्रथम उदाहरण 510 एडी में सामने आया। कौन सा विकल्प इसमें सही है? गुप्तकालीन, ठीक है, इतिहास से ये सवाल है तो आपको ये जवाब देना ही देना चाहिए। कौन सा इसमें से सबसे बेस्ट है उस चीज को आपको चुनना है। चलिए भैया बताइए, 49 नंबर क्वेश्चन का विकल्प अगर आपने चुना है बी, केवल दो, तो एकदम सही है, क्योंकि इसमें कह रहा है महिलाओं को आजीविका के स्वतंत्र स्रोतों की पहुंच से वंचित किया गया था। ऐसा नहीं है भैया, ठीक है। जब आप चाहे गुप्तोत्तर पढ़ रहे हो, चाहे आप गुप्तावधि पढ़ रहे हो, ठीक है, गुप्तकालीन काल पढ़ रहे हो, तो इन दोनों में आपको ये चीज मिलेगा कि केवल जो उच्च वर्णों की महिलाएं थीं, ठीक है, उच्च वर्णों की जो महिलाएं थीं, इन्हीं को, यानी एक तरीके से राजतंत्र में जो थे या राज जो है राजा के यहाँ जो एक तरीके से क्या थे, उनके दरबार में रहने वाले थे, कुलीन लोग एक तरीके से थे, इन सब की महिलाओं को जो है सिर्फ स्वतंत्र स्रोतों की पहुंच से वंचित किया गया था। बाकी तो आपके जैसे इसमें देखा जाए आ, क्या कहते हैं, महिलाओं की आजीविका को लेकर सवाल है, तो आप ये समझ जाओ कि निचले जो दो वर्ण थे, इन वर्णों की महिलाओं को आजीविका के लिए पूरी छूट थी। ये कृषि में भी सहयोग करती थी, ठीक है। वैश्य एवं शूद्र महिलाओं की अगर बात की जाए तो ये घरों में सेवाएं देती थी और कृषि में भी सहयोग करती थी, तो ये कथन सही गलत हो गया। पचास नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, कह रहा है मेगस्थनीज पांड्य राज्य का उल्लेख माबर नाम से करता है। बी बोल रहा है तमिल भाषा के संगम साहित्य से सर्वप्रथम कुछ प्राचीन पांड्य राजाओं के नाम उनके उल्लेखनीय कृत्यों के साहित्य ज्ञात होते हैं। कौन सा कथन इसमें औनी कलामानी के संदर्भ में है? ठीक है, चलो बताओ इनमें से कौन सा कथन है जो औनी कलामानी के संदर्भ में है। अगर आपने विकल्प चुन लिया सी एक और दो, क्योंकि ये दोनों बातें उन्हीं के बारे में कही गई हैं। इक्यावन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित का मिलान करना है। दीवाने बिजारत, दीवाने अर्ज, ये मुगलकालीन सब आपके विभाग है। इन विभागों के बारे में आपका जो है कौन विभाग किससे संबंधित था उसका मिलान करना। दीवाने इंसा, दीवाने रसातल। अब इसमें पहला कह रहा है वित्त विभाग, दूसरा कह रहा है सैन्य विभाग, तीसरा कह रहा है शाही सचिवालय, चौथा कह रहा है धार्मिक और विदेशी मामलों के लिए विभाग। तो किस विभाग को क्या नाम दिया जाता था यह चीज आपको बतानी है। चलो इसमें से फटाफट जवाब दीजिए। अगर आप मुगल पढ़े हैं तो जाहिर सी बात है जवाब आएगा। इक्यावन नंबर का अगर आप जवाब चुनते हैं ए तो एकदम सही होते हैं। इक्यावन नंबर का जवाब ए चुन लेते हैं तो एकदम सही विकल्प आपका ये है, ठीक है, क्योंकि एक दो तीन चार एकदम ये सीधा क्रम में लगे हुए हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, जो प्रश्न संख्या आपकी बावन है, स्क्रीन पर आपके दिख रही होगी। बावन नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। किसानों को जरीनामा सर्वेक्षण शुल्क और मुहाशिलाना यानी कर संग्रह शुल्क का भुगतान होता था। बी बोल रहा है इन शुल्कों की दर क्रमशः दो दशमलव पाँच और पाँच प्रतिशत थी। चलो बताओ भैया इनमें से कौन सी शेरशाह की राजस्व नीति के संदर्भ में सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, दोनों में से कोई नहीं। इनमें बताओ, देखो एक और दो अगर चुन लेते तो एकदम सही है। किसानों को जरिमाना देना पड़ता था यानी ये सर्वेक्षण शुल्क, शुल्क था, और मुहासिलाना ये कर संग्रह शुल्क था, इन सभी का भुगतान होता था। तेरह तिरपन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। तिरपन नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। चार्टर एक्ट 1833, इसके बारे में इस चार्टर कानून ने ईस्ट इंडिया कंपनी की व्यापारिक भूमिका समाप्त कर दी और उसे पूरी तरह भारतीय प्रशासन के लिए इंग्लैंड के राजा के राजनैतिक अभिकरण के रूप में परिणत कर दिया। बी विकल्प कह रहा है कि चार्टर एक्ट अठारह इसमें कंपनी को सरकारी अभिकरण के रूप में अपना काम जारी रखने का अधिकार दिया गया और कानून आयोग के काम को पूरा करने का प्रबंध किया गया। सी बोल रहा है चार्टर एक्ट, एक्ट 1813 के बारे में कि इस चार्टर कानून ने कंपनी के भारतीय क्षेत्रों में ईसाई पादरियों को भी प्रवेश करने की अनुमति दे दी तथा भारतीय प्रशासन में एक धार्मिक विभाग जोड़ दिया। अब डी कह रहा है कि यह तीनों के तीनों कथन उपरोक्त में सभी सही। तो तिरपन नंबर का जवाब दीजिए। अगर आप मॉडर्न शुरुआत कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं ये सब पढ़ के बैठे हैं, ठीक है। तिरपन नंबर का जवाब अगर आप चुनते हैं विकल्प डी तो एकदम सही है, क्योंकि इन एक्ट के बारे में जो इनके सामने कहा गया है एकदम सही है। चौवन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। चौवन नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही नहीं है। नक्सली आंदोलन उन्नीस सौ उनसठ में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा शुरू किया गया। बी बोल रहा है दसौली ग्राम स्वराज संघ डी, जिसको आप बोलते हैं डीसीएसएस चंदी प्रसाद भट्ट द्वारा शुरू किया गया। सी बोल रहा है छात्र संघ एफडीआई 1970 में सीपीआईएम द्वारा शुरू किया गया। और डी बोल रहा है छात्रा संघ समिति लालू प्रसाद और सुशील मोदी। इन चारों में से बताओ कौन सा एक तरीके से किसने शुरुआत की किस आंदोलन को। नक्सली आंदोलन क्या सही है क्या अन्य सही है, इन चारों में से अगर आपने पढ़ा है तो जवाब आपको देना चाहिए। देखो अगर आप चुनते हुए इसमें से विकल्प कौन सा, ए वाला, क्योंकि नक्सली आंदोलन कह रहा है उन्नीस सौ उनसठ में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा शुरू किया गया। नहीं भैया, नक्सलवाद शब्द की उत्पत्ति जो है पक्ष, पश्चिम बंगाल का एक कौन सा गांव है जिसका नाम है नक्सलबाड़ी, वहीं से हुई है। उस गांव का नाम ही है पश्चिम बंगाल में नक्सलबाड़ी, वहां से नक्सलवाद शब्द आया है। ठीक है, चारू मजूमदार और कानू सान्याल ने उन्नीस सौ उनहत्तर की बात है, इसमें जमींदारों के खिलाफ एक सशस्त्र आंदोलन शुरू किया था, तो वहीं से यह नक्सली आंदोलन शुरू हो गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला फिर से मिलान करना है, कुछ प्रसिद्ध हस्तियों के नाम सेट ए में दिए हैं, सेट बी में उनके बारे में कौन किससे संबंधित है उसके बारे में कहा गया है, तो मिलान करना है। रुद्रमा देवी, गणपत देव, महादेव, बेता राजा द्वितीय, आंध्र क्षेत्र की प्रथम महिला शासिका, राजगजे केसरी, यादव राजधानी देवगिरी को अधिकृत करने के दौरान मारा गया, अनामाका कोंडा में एक विशाल टैंक बनवाया। तो ये इनके बारे में कुछ चीजें हैं, जैसे रुद्रमा देवी आंध्र क्षेत्र की प्रथम महिला शासिका हैं, ये सही हो गया आपका पचपन नंबर। लेकिन अन्य जो विकल्प दिए हैं उसमें तो आपको दिमाग लड़ाना ही लड़ाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि गणपत देव जो है भैया, ठीक है, ये राय गजे केसरी एक तरीके से इसने उपाधि रखी थी। महादेव के बारे में अगर देखें तो ये जो यादव राजधानी देवागिरी को अधिकृत करने के दौरान मार दिया गया था, और बेता राजा द्वितीय इसने जो है अनुमाका कोंडा में एक विशाल टैंक बनवाया था, नाम क्या था? बेता राजा द्वितीय। अगले प्रश्न की ओर छप्पन नंबर आपकी स्क्रीन पर है। छप्पन नंबर प्रश्न आप चलिए छप्पन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर सामने है, देखते हैं। बोल रहा है आपसे जो प्रश्न है, कथन और कारण दिए हैं। कथन आपसे ये कह रहा है कि अलीगढ़ आंदोलन, ठीक है, का उद्देश्य मुसलमानों को उनके जीवन भर के पिछड़ेपन से बाहर लाना था। रीजन इसका दे रहा है, सर सैयद अहमद ने भारत में मुसलमानों के उत्थान के लिए अंग्रेजी शिक्षा की वकालत की थी। अब इसमें बताइए कि कथन जो कह रहा है क्या रीजन सही है या कथन भी नहीं सही है और रीजन भी नहीं सही है, या कथन और रीजन दोनों सही हैं, या ऐसा कुछ नहीं है। बताइए भाई, इन चारों विकल्प जो आपके विकल्पों से संबंधित दिए हैं क्या ऐसा है? तो देखिए जो असर्शन दिया है आपका कथन और जो कारण दिया है ये दोनों सही है। आर एक ही सही व्याख्या करता है, क्योंकि अलीगढ़ आंदोलन का जो उद्देश्य था यह मुसलमानों को उनके जीवन भर के पिछड़ेपन से ही बाहर लाना था, और सर सैयद अहमद खान ने भारत के मुसलमानों के उत्थान के लिए अंग्रेजी शिक्षा की भी वकालत की थी। ये दोनों कथन इनसे संबंधित हैं। अगला आपसे प्रश्न बोल रहा है, निम्नलिखित राजवंशों को उनके शासन के आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। नंदवंश, मौर्यवंश, शिशुनाग वंश, हर्यक वंश, इन चारों राजवंशों को दिया है और उनका जो है कब कब इनका शासनकाल रहा है उस हिसाब से इनको लगाना है। ठीक है, आरोही ठीक है, यानी घटते से बढ़ते सबसे पहले कौन था, फिर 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 कौन आया, कौन आया, कौन आया। चलो बताओ फटाफट। सत्तावन नंबर का आपको जवाब देना है और सत्तावन नंबर का जवाब अगर आप चुनते हैं कौन सा विकल्प, इसमें से विकल्प चुनते हैं सी, तो आप एकदम सही हो जाएंगे, क्योंकि सी विकल्प में जो चीज़ें बताई गई हैं हर एक वंश सबसे पहले है, ठीक है। ये 545 ईसा पूर्व से देखा जाए तो 430 या 413 भी लिखा मिलता है, ठीक है, ईसा पूर्व तक रहा। जानते हो हर एक वंश ये पूरा का पूरा कहाँ, मगध पर आपके पूरा काबिज रहा था, ठीक है, मगध राज्य पर पूरा का पूरा शासन, ठीक। फिर आपका जो है शिशुनाग वंश आता है। शिशुनाग वंश के बारे में अगर बात करें तो ये 430 या 413 से लेकर के ईसा पूर्व से पूरा का पूरा, और ये चलता है 364 तक, ठीक है, 430 से लेकर के 364 ईसा पूर्व तक इसका माना जाता है। उसके बाद आपका आता है ये नंद वंश, ठीक है, ए वाला जो है इसके बाद आएगा ये नंद वंश 364 ईसा पूर्व से शुरू हो जाता है और 364 ईसा पूर्व से ये आपका यहाँ 321 ईसा पूर्व तक आता है, ठीक है, नंद वंश। उसके बाद आपका आता है ये 321 ईसा पूर्व से स्टार्ट हो जाता है मौर्य वंश, और ये आपका चलता है कब तक, लगभग जो है 127 ईसा पूर्व तक जो है इसका माना जाता है, 127 184 दोनों मिलती है। तो ये पूरा आपका सी विकल्प सही हो गया। अगला है अट्ठावन नंबर प्रश्न है। अट्ठावन नंबर प्रश्न कह रहा है 1835 के अधिनियम से अंग्रेजों को, अंग्रेजी को अपने स्कूलों और कॉलेजों में शिक्षा का माध्यम बनाया और अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच ने भारत सरकार से जनता की शिक्षा के लिए जिम्मेदारी संभालने को कहा था। इनमें से गलत वक्तव्य कौन सा है, इन दोनों में से आपको चुनना है। तो भाई बताओ, अट्ठावन नंबर का जवाब आपसे सभी से अपेक्षित है। अगर आप पढ़ रहे हैं मॉडर्न इंडिया तो समझ जाइए प्रीलिम्स के लिए बहुत ही बेहतर चीज़ें हैं, ठीक, क्योंकि इससे संबंधित आपसे अच्छे खासे प्रश्न शामिल होने जा रहे हैं। इसका जो दिया है ना तो पहला सही है ना तो दूसरा, यानी डी विकल्प जो आपका नीचे दिख रहा होगा उपरोक्त में से कोई नहीं, ये सही है। अब क्या चीज़ें इसमें सही है, देखो जो ये 1835 का अधिनियम आया था ना, इसमें जो है स्कूलों और कॉलेजों में शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी को बनाया गया, लेकिन कुछ आपके जो है बड़ी संख्या में प्राथमिक विद्यालय भी थे, ठीक है, उसकी बजाय भारत सरकार ने अंग्रेजी स्कूलों और कॉलेजों को खोला था, ठीक है, समझ गए ना। अगली चीज अगर हम देखें, दूसरा जो कह रहा है अट्ठावन सौ चौवन का वुड डिस्पैच ला, इससे भारत सरकार से जनता की शिक्षा की जिम्मेदारी संभालने के लिए कहा गया, ठीक है। इसमें जो है बिल्कुल सही चीजें कही गई थी कि अट्ठारह सौ चौवन में एक तरीके से देखा जाए तो भारत में जो है शिक्षा के लिए ये क्या था, एक बहुत महत्वपूर्ण ही जो है शासन था। तो इसमें जो होगा आपका विकल्प, एक तरीके से इसका उचित विकल्प जो आपका होना चाहिए ये उपरोक्त में से दोनों होना चाहिए, सी वाला जो है, क्योंकि 1835 के अधिनियम से अंग्रेजों, अंग्रेजी को स्कूलों और कॉलेजों में शिक्षा का माध्यम बनाया गया और अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच लॉ में जो है ये सारी बातें भारत में शिक्षा के विकास को लेकर के तमाम कदम उठाए गए थे। तो ये दोनों चीज़ें सही होती हैं, यानी ए और बी दोनों होगा, सी सही होगा। उनसठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार करें और गलत कथन चुने। घर में नजरबंदी से भाग निकलने के बाद बोस ने आईएनए की स्थापना की, यानी चंद्रशेखर सुभाष चंद्र बोस। अगला है, यह सांप्रदायिक सौहार्द का एक शानदार उदाहरण, कौन? आईएनए। क्या ऐसा था? चलो बताओ, इन दोनों कथनों पर विचार करो और जो है आपको जवाब देना है। तो अगर उनसठ नंबर का जवाब आपने विकल्प चुना है कौन सा, ए, ठीक, तो क्या सही होगा? बताइए फटाफट, बताइए बताइए, इनमें से कौन सा कथन गलत है? केवल एक। अब वहां अगर आपने सही कथन दिमाग में रखा तो तुरंत गलत होंगे। कह रहा है घर में नजरबंदी से भाग निकलने के बाद बोस ने आईएनए, नहीं, क्योंकि अगर देखा जाए आईएनए का जो है, जो एक तरीके से स्थापना हुई थी इसकी, ये कैप्टन मोहन सिंह द्वारा स्थापित किया गया था, जिसमें उनको जो है जापान में जो बीस हजार एक तरीके से भारतीय युद्धबंदी शामिल थे, उन सभी को मिलाकर आईएनए की स्थापना की गई थी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। साठ नंबर प्रश्न आपके सामने है। साठ नंबर प्रश्न कह रहा है, अखिल भारतीय हिंदू समाज ने अपने गठन को आधिकारिक तौर पर घोषित किया। बी बोल रहा है गांधी राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। सी बोल रहा है हरकोर्ट बटलर समिति ये, और डी बोल रहा है चौरी चौरा घटना। इसको जो है कालानुक्रम में जो है क्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है कि कब कब ये घटनाएं घटी हैं, उसके आधार पर इनको लगाना है एक तरीके से। देखो साठ नंबर का जवाब अगर आप ध्यान से देखें साठ नंबर प्रश्न को, तो आप पाएंगे कि जो अखिल भारतीय हिंदू महासभा है, ठीक है, इसने अपने आप के गठन की जो घोषणा की थी ये 1925 की बात है, 1925 की। उसके बाद गांधी जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। तो ये हुआ था आपके कब, जब बेलगाम में सत्र हुआ था, तो बेलगाम में ये बात आई थी कि गांधी जी क्या हुए थे, इसके जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष बने थे, ठीक। और ये घटना थी कब की, 1924 की बात है, 1924 की। अगला बोल रहा है कि हरकोर्ट बटलर समिति ये कब आई? ये हुआ क्या था कि जब भा-, ब्रिटिश भारत और यहाँ की अपनी जो रियासतें थी भारत में, इनके रियासती राज्यों के बीच में संबंध के अध्ययन को लेकर और बढ़ावा देने के लेकर, संबंधों के बीच में बढ़ावा देने के लेकर इसको हरकोर्ट बटलर समिति का जो है निर्माण हुआ था। और ये बात है उसकी 1925 की।
ठीक है। और चौरी चौरी घटना तो आप जानते ही उन्नीस सौ बाईस की बात है। तो इसमें अगर देखें तो बी विकल्प अगर आपने चुना है तो एकदम सही है, बी विकल्प इसका राइट आंसर है। अगला बढ़ते हैं इकसठ नंबर प्रश्न। इकसठ नंबर प्रश्न अब फिर से कथन और कारण से संबंधित है। कह रहा है अठारह सौ छप्पन में अवध का अनुलग्नक सामान्य रूप से भारत में व्यापक रूप से नाराज था। बी बोल रहा है लॉर्ड कैनिंग द्वारा बनाए गए इस अधिनियम ने अवध में और कंपनी की सेना में विद्रोह का वातावरण बनाया। क्या ऐसा था जो ये कथन कहा गया? क्या रीजन ऐसा है? सही से सुनिए और जवाब दीजिए। इकसठ नंबर का जवाब अगर आप विकल्प चुनते हैं, कौन सा? सी विकल्प आप चुनते हैं तो एकदम सही है, ए सही है, लेकिन कथन जो है इसका जो कारण दिया गया ये कारण सही नहीं है। क्यों नहीं सही है? क्योंकि भाई अठारह सौ छप्पन में क्या हुआ था कि अवध का जो ये कब्जे वाला भाग था, ठीक है, यह व्यापक रूप से भारत में और विशेष रूप से अवध में था। लॉर्ड डलहौजी ने क्या किया था कि इस अधिनियम से अवध में और कंपनी की सेना में विद्रोह का वातावरण बनाया, लॉर्ड कैनिंग ने नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बासठ नंबर, बासठ नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि लॉर्ड माउंटबेटन निम्न में से किस उद्देश्य से भारत आए? भारत को एकजुट करने के लिए, भारत में भविष्य, भारत में जो है ब्रिटिश पर निर्भरता के लिए, भारतीय उपमहाद्वीपों को छोटे छोटे राज्यों में बांटने के लिए। सी बोल रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विभाजन को स्वीकार करने के लिए, राजी करने के लिए। डी बोल रहा है सभी दलों को क्रिप्स प्रस्ताव स्वीकार करने के लिए, मनाने के लिए। इन चारों में से कौन सा विकल्प राइट है? लॉर्ड माउंटबेटन को जो है किस लिए जाना जाता है? देखो लॉर्ड माउंटबेटन आया तो वास्तव में था भारत को एकजुट रखने के लिए, लेकिन जब कुछ ना हो पाई तो धीरे धीरे जैसा कुछ था जो है, क्योंकि यहाँ सांप्रदायिक माहौल अपने यहाँ बिगड़ा हुआ था भारत में, मोहम्मद अली जिन्ना आप जानते ही हैं, ठीक है, तो इसमें क्या बात चल रही थी कि भारत को जो है विभाजित किया जाए, तो इसने जो है स्वतंत्रता का हस्तांतरण किया और एक जो है क्या किया था, एक आई थी उस समय जो है माउंटबेटन या बेटन योजना आई थी, उस हिसाब से सब कुछ हुआ था। अगला प्रश्न आपके सामने है। अगला तिरसठ नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित पर विचार करें। पहला कथन है पहाड़ों के साथ जैन मंदिर पूरे भारत में पाए जाते हैं। बी बोल रहा है सबसे पुराने जैन तीर्थ स्थल बिहार में है। सी बोल रहा है दिलवाड़ा मंदिरों में अंदरूनी भाग सरल है लेकिन बाहरी भाग पर सूक्ष्म रूप से नक्काशी किया गया है और उत्कृष्ट रूप से सजाया गया है। तो इन तीनों में से कौन सा विकल्प चुनना सही है उसको इस कोड के अनुरूप आपको चुनना है। तिरसठ नंबर का विकल्प अगर आप बी विकल्प चुन रहे हैं केवल दो तो एकदम सही है, ठीक है, लेकिन अगर अन्य चीजें देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ दिक्कत में, जैसे पहला बोल रहा है पहाड़ों के साथ जैन मंदिर पूरे भारत में पाए जाते हैं, पहाड़ों के साथ जो है जैन मंदिर पूरे भारत में पाए जाते हैं। दूसरा बोल रहा है कि सबसे पुराने जैन तीर्थ स्थल बिहार में है, ठीक। फिर दिलवाड़ा मंदिरों में अंदरूनी भाग सरल है लेकिन बाहरी भाग पर सूक्ष्म रूप से नक्काशी और उत्कृष्ट रूप से सजाया गया है। तो इनमें से अगर हम देखें ठीक है, ग्यारहवीं तेरहवीं के बीच में ये दिलवाड़ा मंदिर ग्यारहवीं शताब्दी से लेकर आपका जो है तेरहवीं शताब्दी के बीच बना था, ठीक। लेकिन इस पर जो है सफेद, यहाँ पर जो है इसमें सफेद संगमरमर का बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ था। दिलवाड़ा मंदिर में इसमें सफेद संगमरमर का इस्तेमाल हुआ है, लेकिन अंदरूनी जो भाग है, जैसे यहाँ लिखा है बाहरी भाग पर सूक्ष्म रूप से नक्काशी, लेकिन ये चीज यहाँ पर गलत लिखा है क्योंकि इसके अंदरूनी भाग पर सूक्ष्म रूप से नक्काशी नहीं हुई, बाहरी भाग पर नहीं है, तो इस वजह से यह कथन आपका गलत हो जाता है। इसमें अगर हम देखें, एक तो ये भी सही है, पहाड़ों के साथ जैन मंदिर पूरे भारत में पाए जाते हैं, और तीस जो है तीसरा आपका एक तरीके से गलत ही हो गया, दूसरा भी आपका सही हो गया। तो इसमें एक तरीके से देखा जाए तो ये विकल्प आपका तिरसठ का एकदम उचित है कि पहाड़ों के साथ जैन मंदिर पूरे भारत में पाए जाते हैं। अगला बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तिरसठ के बाद चौसठ नंबर प्रश्न है। चौसठ नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। वर्ष 2002 में छियासठवें संविधान, यहां से पॉलिटी का सेक्शन स्टार्ट है, पॉलिटी के क्वेश्चन आपको मिलने लगेंगे। कह रहे हैं निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। वर्ष 2002 में छियासठवें संविधान संशोधन में नीति निदेशक सिद्धांतों और मौलिक कर्तव्यों को शामिल संशोधन किया गया था। अगला बोल रहा है यह माता पिता या संरक्षक का मौलिक कर्तव्य है कि वह 6 से 14 वर्ष के अपने बच्चों को शिक्षा का अवसर उपलब्ध कराएं। 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन में नीति निदेशक सिद्धांत और मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। इन तीनों में पढ़िए और कौन सा सही है उस हिसाब से आप कूट के रूप में जवाब दीजिए। तो चौसठ नंबर का सबसे उचित जवाब आपका क्या होगा अगर आप इनमें से चुनते हैं विकल्प ए, ठीक है, केवल एक और दो आपके ऐसे कथन इसके बारे में कहे गए हैं। 2002 में छह संविधान संशोधन हुआ, ठीक है, मौलिक कर्तव्यों में यह शामिल किया गया। और फिर बोल रहा है कि या माता पिता या संरक्षक का मौलिक कर्तव्य है कि वह 6 से 14 वर्ष के बच्चों को के अपने बच्चों को बच, जो है शिक्षा का अवसर जरूर उपलब्ध कराए। अगला बोल रहा है कि 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन में नीति निर्देशक निर्देशक सिद्धांत और मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। भाई मौलिक कर्तव्य तो बाद में आया, लेकिन नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान का अंग रहे हैं। आगे बढ़ते हैं अगली चीजों में। छप्पन नंबर प्रश्न आपके सामने कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन कह रहा है संविधान में दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक राज्यपाल के रूप में एक ही व्यक्ति की नियुक्ति का प्रावधान है। बी बोल रहा है परंपरा के अनुसार राज्यपाल उस राज्य से नहीं होना चाहिए जहां पर वह नियुक्त है। सी बोल रहा है परंपरा के अनुसार राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति करते समय संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री से परामर्श करता है। अब इनमें से कौन सही है आपको यह विकल्प चुनना है। क्या तीनों के तीनों सही हैं या जैसा कि कोड दे रखा है इस हिसाब से सही है? तो आपको चुनना है पैंसठ नंबर का सही जवाब, और पैंसठ नंबर का सही जवाब होगा विकल्प आपका कौन सा, डी भी देख लें भाई क्या दिया है।
अगर आप बढ़ते हैं इसमें विकल्प डी की ओर, तो विकल्प डी आपका इसमें एकदम उचित होगा। क्या विकल्प है उसको देखिए, जो इसमें आपका डी विकल्प दिया है, ठीक है, इसमें कह रहा है एक, दो और तीन, तीनों, तो कौन सा इसमें से विकल्प राइट होगा ये चीज आपको चुनना है। तो इसमें जो तीनों कथन कहे गए हैं ना, ये तीनों के तीनों सही है, क्योंकि संविधान में दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक राज्यपाल के रूप में एक व्यक्ति की नियुक्ति का प्रावधान है, और ये भी परंपरा आज तक चली आ रही कि राज्यपाल उस राज्य से नहीं होता है जहां पर वो नियुक्त है। तीसरा, परंपरा के अनुसार राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति करते संबंधित जो है संबंधित राज्य के राज्यपाल से के मुख्यमंत्री से जो है परामर्श करता है। ये सब परंपराएं हैं, ऐसा जरूरी भी नहीं है। अब छियासठ नंबर प्रश्न स्क्रीन पर सामने है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत राज्य के बाद का वर्णन किया गया? अनुच्छेद 100 की 200 की 300 की 301 में, किसमें भारत राज्य के बाद का वर्णन है? ठीक है, इनमें से आपको जवाब चुनना है। तो छियासठ नंबर का जवाब अगर आप विकल्प चुनते हैं कौन सा? सी वाला, क्योंकि अनुच्छेद 300 में भारतीय जो है राज्य के बाद का वर्णन किया गया है, तो 300 अनुच्छेद 300 ध्यान रखना है। सड़सठ नंबर प्रश्न बहुत बढ़िया प्रश्न है, कौन सा मौलिक अधिकार है जो केवल देश के नागरिकों के लिए उपलब्ध है, विदेशियों के लिए नहीं? अनुच्छेद 15, 16, 17, 21, 19, इनमें से आपको सेलेक्ट करना है कि कौन से वो मौलिक अधिकार हैं जो केवल भारत के नागरिकों को ही मिलते हैं, यहां पर आने वाले विदेशियों के लिए नहीं है। तो सड़सठ नंबर का जवाब बताइए क्या होना चाहिए। अगर आपने फंडामेंटल राइट अच्छे से पढ़ा है तो आपको इसके बारे में मालूम होगा कि विदेशियों को और भारतीयों को कौन-कौन से अधिकार मिले हैं। यहां पर देखिए अनुच्छेद 15 केवल भारतीयों को उपलब्ध है, अनुच्छेद 16 केवल भारतीयों को उपलब्ध है और अनुच्छेद 29 केवल भारतीयों को उपलब्ध है। तो 1, 2 और 5 यानी विकल्प सी अगर आप चुनते हैं तो एकदम सही होते हैं। और जान लीजिए कौन-कौन से हैं मौलिक अधिकारों में 15, अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 16, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 29 और अनुच्छेद 30, यही ऐसे केवल मौलिक अधिकार हैं जो केवल भारतीयों को मिले हैं। बाकी मौलिक अधिकार विदेशियों के लिए भी हैं और भारतीय नागरिकों, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ भारतीय नागरिकों के लिए ही मौलिक अधिकार बनाए गए हैं। अगला प्रश्न अड़सठ नंबर आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है, कौन सा जोड़ा जो है किस जोड़े का सही से मिलान किया गया है? द्वितीय अनुसूची, राज्यसभा में राज्यों का आवंटन। अगला फिर बोल रहा है चौथी अनुसूची, वेतन भत्ते विशेषाधिकार से संबंधित प्रावधान, राष्ट्रपति राज्यपालों न्यायाधीशों आदि के। तीसरा बोल रहा है सातवीं अनुसूची, पक्षपात विरोधी कानून। चौथा बोल रहा है दसवीं अनुसूची, संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची। इन चारों में से बताओ कौन सही मिला है, बाकी गलत है। कोई एक ही इसमें से सही है, ठीक है, कोई एक ही सही है, क्योंकि विकल्प देख लेते हैं, ठीक है, केवल एक, एक और तीन, एक दो और तीन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो उपरोक्त में से कोई नहीं सही होगा। क्यों? क्योंकि इसमें जो दूसरी अनुसूची है ना, इसमें जो है इसके बारे में वर्णन किया गया है कि पेंशन और इन सब के बारे में वर्णन है, पेंशन, वेतन भत्ते, इन सब के बारे में दूसरी अनुसूची के बारे में वर्णन है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, न्यायाधीश, ठीक है, इन सभी के बारे में वर्णन है दूसरी। चौथी अनुसूची की अगर मैं बात करूं तो इसमें जो आपके विभिन्न राज्य तथा संघीय राज्यों की राज्यसभा के प्रतिनिधित्व का है, ये सब कुछ मामला चौथी अनुसूची के अंतर्गत आता है, यानी राज्यसभा में सीटों का जो आवंटन है। सातवीं अनुसूची में क्या है? सातवीं अनुसूची के बारे में अगर आप पढ़ोगे तो केंद्र राज्य संबंध के बारे में है, शक्तियों के बीच जो बंटवारा होता है, ठीक है, ये सातवीं अनुसूची यानी संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची, ये सब कुछ सातवीं अनुसूची के अंतर्गत। दसवीं जो है अनुसूची, ये दल बदल कानून से आप जानते हैं, इसमें दल बदल कानून का प्रावधान किया गया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न उनहत्तर नंबर स्क्रीन पर है, कह रहा है अनुसूचित तथा आदिवासी क्षेत्रों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला बोल रहा है एक राज्य का राज्यपाल एक क्षेत्र को एक अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने में सशक्त होता है। बी बोल रहा है संविधान की छठी अनुसूची के तहत आदिवासी क्षेत्रों वाले राज्यों में जनजातीय सलाहकार परिषद का प्रावधान है। तीसरा विकल्प बोल रहा है चकमा जिला मिजोरम राज्य में एक आदिवासी क्षेत्र है। तो इन तीनों में से कौन सा कथन आदिवा अनुसूचित तथा आदिवासी क्षेत्रों के संदर्भ में सही है, वो जवाब आपको देना है। उनहत्तर नंबर का जवाब क्या विकल्प होगा आपका, सबसे बेस्ट विकल्प आपको चुनना है और उसका जवाब देना है, कौन सा इसमें से सही हो सकता है भाई। 69, 69 में अगर आप चुनते हैं जो है सी विकल्प तो सही होगा, क्योंकि पहला बोल रहा है कि एक राज्य का राज्यपाल नहीं भैया, राष्ट्रपति, ठीक है, राष्ट्रपति ही अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने में सशक्त होता है। फिर बी, बी बोल रहा है कि संविधान की छठी अनुसूची के तहत आदिवासी क्षेत्र वाले राज्यों में जनजातीय सलाहकार परिषद का जो है प्रावधान है, ठीक है। देखो ये आदिवासी जनजातीय जो सलाहकार परिषद है ना, ये जो है अनुसूची पांच के राज्यों के लिए, अनुसूची छह के राज्यों के लिए नहीं है, इसलिए सेकंड भी आपका गलत होता है। अगला बढ़ते हैं, सत्तर नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर सामने है। कह रहा है उन्नीस सौ बानवे के चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कह रहा है एक नगर पालिका का गठन करने के लिए नए चुनाव को विघटन की तारीख से छह महीने की अवधि समाप्त होने से पहले पूरा किया जाएगा। बी बोल रहा है यानी दूसरा कथन, नगर पालिका में चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष है। सी बोल रहा है अधिनियम नगर पालिकाओं के चुनावी मामलों में अदालतों द्वारा हस्तक्षेप को रोकता है। तो इन तीनों में से बताओ भैया कौन कौन से कथन सही है। देखो सबसे पहले आ गया नगर पालिका में चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु 25 नहीं 21, इसको छोड़ के दोनों सही हैं आपके, ठीक है, तो 70 का आपका अन्य सही होता है। इकहत्तर नंबर कह रहा है राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में निम्नलिखित बयानों पर विचार करें। पहला बोल रहा है एक राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान राज्य विधानमंडल निलंबित हो जाता है। बी बोल रहा है आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के दौरान अनुच्छेद 19 के तहत मौलिक अधिकारों को स्वचालित रूप से निलंबित कर दिया जाता है। सी बोल रहा है थोड़ा दिखने लगे आपको। सी आपको कह रहा है कि अपराधों यानी अनुच्छेद 20 और जीवन तथा व्यक्तिगत स्वतंत्रता यानी अनुच्छेद 21 के अधिकार के लिए सजा के संबंध में संरक्षण का अधिकार आपातकाल के दौरान भी निलंबित नहीं किया जा सकता। अब इन तीनों कथनों को आपको ध्यान से पढ़ना है और कौन सा इसमें से सही है उसके बारे में आपको जवाब बताना है। चलिए सोचिए थोड़ा ध्यान से और फिर इकहत्तर नंबर का आप जवाब दीजिए। अगर इकहत्तर नंबर का जवाब आपने चुना है कौन सा विकल्प, विकल्प आप चुनते हैं बी, दो और तीन सही है तो आप एकदम बिल्कुल राइट हैं, क्योंकि जो इसमें अन्य चीजें जो दी हैं, जैसे पहले विकल्प में इसने क्या बोला, कह रहा है ये एक राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान राज्य विधानमंडल, राज्य विधानमंडल नहीं निलंबित होता भाई, उस पर कानून बनाने की शक्ति जो है संसद को प्राप्त हो जाती है, लेकिन राज्य विधानमंडल भंग नहीं होता। आगे अगला दिया है सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए। अनुच्छेद चार उनहत्तरवां संविधान संशोधन, अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए में क्या हो, भाग बीस में क्या है। तो देखो भाग बीस में क्या है, संवैधानिक संशोधन है। भाग बीस में संवैधानिक यानी डी का क्या होगा, डी का होगा वन, तो आप बी विकल्प देखकर ही मार सकते हैं, यही इसका सही जवाब होगा। तिहत्तर नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। तिहत्तर नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों पर विचार करें। पहला बोल रहा है अनुच्छेद बहत्तर राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति से संबंधित है। अनुच्छेद 143 सर्वोच्च न्यायालय का सलाहकार क्षेत्राधिकार है। फिर कह रहा है अनुच्छेद 360 वित्तीय आपातकाल से संबंधित प्रावधान है। फिर चौथा बोल रहा है अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन अटॉर्नी जनरल की शक्तियों और कार्य से संबंधित। इनमें अनुच्छेदों में कह रहा है कौन सा सुमेलित है, इसको आपको चुनना है भैया, ठीक है। विकल्प दिए गए हैं नीचे, तो तिहत्तर में बताओ कि कौन सा इसमें से जो है आपका सुमेलित है, उसको आपको जवाब देना है। फटाफट चुनिए। 73 का आपका आंसर कौन सा सही है, ठीक। इसमें अगर देखा जाए पहला, दूसरा और जो है तीसरा, ये भी चीजें आपकी तीनों की तीनों क्या होती हैं, सही होती हैं। पहला भी सही होता है, क्या पहला सही है आपका, एक दो और तीन क्या सही हैं, बताइए फटाफट जवाब दीजिए। इसमें 148 से एक सौ इक्यावन जो है अटॉर्नी जनरल की शक्तियां और कार्य के बारे में वर्णन आपका 148 से एक सौ इक्यावन में है, ये भी सही है। 360 में वित्तीय आपातकाल है, ये भी सही है। और 143 के बारे में और बहत्तर के बारे में जो बात कही गई ये भी आपकी सही है, ठीक है। तो अनुच्छेद इसमें जो है डी आपका विकल्प सही होगा कि इसमें जो है चारों के चारों विकल्प आपके सही होते हैं। तिहत्तर के बाद आगे बढ़ते हैं चौहत्तर नंबर प्रश्न पर। चौहत्तर नंबर प्रश्न कह रहा है बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी की की विधायी शक्तियां जिन्हें 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा छीन लिया गया था, उन्हें किसके द्वारा बहाल किया गया? भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ उनसठ, अठारह सौ तिरपन का चार्टर अधिनियम कि भारतीय परिषद, परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ कि उपरोक्त में से कोई नहीं। चलिए इसमें बताइए कौन सा सही है। चौहत्तर नंबर का जवाब आपको देना है। चौहत्तर नंबर का जवाब अगर आप चुनते हैं कौन सा विकल्प सी चुनते हैं, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह तो एकदम सही है क्योंकि यही बात तब हुई थी। चौहत्तर के बाद पचहत्तर नंबर सामने आप, आपकी स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से किसे नीति निदेशक सिद्धांतों के प्रवर्तन कराने के लिए किए गए कार्य के रूप में माना जा सकता है? योजना आयोग की स्थापना, की भूमि सुधार, की बैंकों का राष्ट्रीयकरण, की वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, या त्रिस्तरीय राज प्रणाली, या निजीकरण और उदारीकरण की नीतियां। इनमें से कौन सा है ऐसा कार्य जिसको नीति निदेशक सिद्धांतों के प्रवर्तन कराने के कार्य के रूप में हम जान सकते हैं? बताइए भैया, कौन सा इसमें है ऐसा आपका जो आपका एकदम सही है, आपको उचित लग रहा है इसमें से? देखिए इसमें ये भी देख लेते हैं विकल्प क्या क्या दिए हैं। जैसे सब कुछ योजना आयोग की स्थापना, ठीक है, क्योंकि ग्रामीण भारत को सशक्त करना था तो योजना आयोग की जरूरत थी, ठीक, ये भी सही है। भूमि सुधार भी सही था, बैंकों का राष्ट्रीयकरण भी सही था, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम भी सही था, क्योंकि नीति निदेशक सिद्धांत पर्यावरण से भी कहीं ना कहीं राज्य सरकारों को निर्देश देते। त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली भी सही है। लेकिन ये जो निजीकरण एवं उदारीकरण की नीति है ना भैया, इसकी वजह से क्या हुआ था, इसमें अमीर गरीब के बीच कहीं ना कहीं एक खाई बनती चली गई थी। निजी, जो निजीकरण और उदारीकरण की नीति है, तो ये नहीं सही, बाकी सब सही है। छिहत्तर नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, कह रहा है किस योजना के तहत वर्ष 2019 के लिए केंद्रीय अनुमोदन एवं निगरानी समिति की छियालीसवीं बैठक के दौरान तीन लाख घर स्वीकृत किए गए। पहला बोल रहा है प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी पीएमएवाई अर्बनाइजेशन, बी बोल रहा है प्रधानमंत्री आवास सुरक्षा योजना शहरी, सी बोल रहा है प्रधानमंत्री आवास उज्ज्वला योजना शहरी, डी बोल रहा है प्रधानमंत्री आवास बीमा योजना शहरी। इन चारों में से छिहत्तर नंबर का जवाब आपका कौन सा सही होगा, ये चीज आपको जवाब के रूप में बताना है, comment के रूप में देना है। तो ए नंबर सही है, आप अगर चुने हैं विकल्प तो एकदम सही है। प्रधानमंत्री आवास शहरी जो योजना थी शहरी, इसमें जो है इसकी छियालीसवीं बैठक में तीन लाख घर जो है स्वीकृत हुए हैं शहरों में बनने के लिए। अगला है प्रश्न आपको दिख रहा होगा, Ipsos global global happiness survey 2019 में कौन से देश शीर्ष पर हैं? ठीक है, अब इनमें से संबंधित विकल्प दिया है, देखिए फ्रांस और संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा, ग्रेट ब्रिटेन और <coughs> चीन, चौथा बोल रहा है सऊदी अरब और जर्मनी। इन चारों में से कौन सा सही है ये आपको जवाब देना है। सतहत्तर नंबर प्रश्न बताइए, सतहत्तर नंबर प्रश्न जो है कौन सा सही है इनमें से, वो आपको जवाब देना है। और अगर आपने विकल्प चुन लिया है कौन सा, बी, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा को शीर्ष स्थान इसमें दिया गया था। अठहत्तर नंबर आपके सामने है। अब आपको करंट के प्रश्न मिलना यहां से शुरू हो जाएंगे। कह रहा है चौबीस सितंबर को संपन्न पच्चीसवीं हीरो सीनियर महिला एनएफसी 2019-20 टूर्नामेंट का खिताब किस टीम ने जीता? रेलवे, कर्नाटका, महाराष्ट्र, मणिपुरी। ये तो करंट का है, इसमें तो आपको जवाब फटाफट देने चाहिए भाई। अठहत्तर नंबर का जवाब अगर आप चुनते हैं डी विकल्प तो एकदम सही है, मणिपुर ने जीता था, ये 24 सितंबर की बात है आपकी।
ठीक है, 24 सितंबर को AIFF की जो है 25वीं हुई थी। कौन सी? हीरो सीनियर महिला जो है NFC, और इसमें जो है ये हुआ था कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में आयोजित हुआ था, और अरुणाचल प्रदेश के कहाँ? पासीघाट में, पासीघाट में इसका आयोजन हुआ था, वहां पर संपन्न हुई। मणिपुर विजेता रही, लगातार ये दूसरी बार विजेता रही है मणिपुर, और वो विजेता कौन है? रेलवे रहा। अगले बढ़ते हैं 79 प्रश्न पर। 79 प्रश्न कह रहा है 2018-19 के दौरान 13.70 मिलियन टन के उत्पादन के साथ कौन सा देश दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश है? भारत अपना है। ठीक है, 79 का जवाब हो जाएगा भारत। आगे बढ़ते हैं, 80 नंबर का जवाब जो है, 80 नंबर प्रश्न और उसका जवाब आप सभी से चाहिए। 2019 international shooting sports federation ISSF विश्व कप फाइनल जो है, विश्व कप राइफल या पिस्टल इवेंट कहां आयोजित किया गया? रियो डी जेनेरियो ब्राजील की, नई दिल्ली भारत में, कि म्यूनिख जर्मनी में, कि बीजिंग चीन में? इन चारों में से बताओ कहां पर आयोजन हुआ था। 80 नंबर प्रश्न बताना है आपको। अगर विकल्प आप चुनते हैं ए तो एकदम सही है, ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में जो है इसका आयोजन किया गया था। इक्यासी नंबर प्रश्न फिर से करंट से है। 21 से 23 नवंबर 2019 के मध्य प्रथम ग्लोबल बायो इंडिया 2019 शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां किया जाएगा? ए बोल रहा है नई दिल्ली, बी बोल रहा है कोलकाता, सी बोल रहा है जयपुर, डी बोल रहा है पुणे। इन चारों में से भैया बताओ कौन सा सही है। इक्यासी नंबर का जवाब, इक्यासी नंबर का जवाब आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। और इक्यासी का जवाब अगर आप चुनते हैं ए नई दिल्ली तो एकदम आप होंगे सही। <coughs> इक्यासी नंबर का जवाब आपका ए एकदम सही है। 21 से 23 नवंबर के बीच ये हुआ था। बयासी नंबर आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, अटलांटिक तूफान के मौसम के पहले प्रमुख तूफान का नाम बताओ जो बहामा और दक्षिण पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका को 175 किलोमीटर पर आवर यानी 175 मील प्रति घंटे की इसकी रफ्तार थी, से निरंतर हवा की अधिकतम रफ्तार से निरंतर हवाओं से प्रभावित किया। कौन तूफान रहा? डोरियन रहा कि कैमली रहा कि बेट्सी रहा कि डॉली रहा? इन चारों में से बताओ वो कौन सा तूफान रहा जिसने, तो अगर आप विकल्प चुनते हैं ए तो एकदम सही है, डोरियन तूफान था जो अमेरिका में जो है बहामा और संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण पूर्वी राज्यों को जो है इसने प्रभावित किया। अगला प्रश्न स्क्रीन पर, 13 नवंबर 2019 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वेब पोर्टल www.knup.in और ई गन्ना मोबाइल ऐप का शुभारंभ किया। यह वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप किसके द्वारा विकसित किया गया? सूचना प्रौद्योगिकी विभाग, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र, चीनी उद्योग एवं गन्ना विकास विभाग, उत्तर प्रदेश सूचना विभाग। 23 नंबर का जवाब आपको बताना है। 23 नंबर का जवाब अगर आप चुनते हैं सी विकल्प, चीनी उद्योग एवं गन्ना विकास विभाग के द्वारा यह जो है बनाया गया है। अगला चौरासी नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। उत्तर प्रदेश ग्यारह हाँ, 11 नवंबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस मंडल में राजा महेंद्र सिंह राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना हेतु उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय अधिनियम 1973 में संशोधन करने का निर्णय लिया गया? आगरा मंडल में, अलीगढ़ मंडल में, झांसी मंडल में, सहारनपुर मंडल। यानी सब मिला के पूछ रहा है राजा महेंद्र सिंह जो राज्य विश्वविद्यालय है ये कहां पर, किस मंडल में पड़ता है? तो चौरासी नंबर का जवाब आपको देना है भैया। और चौरासी नंबर का जवाब अगर आपने चुन लिया है बी अलीगढ़ मंडल, तो एकदम सही है, ये अलीगढ़ में स्थापित है। उसको संबंधित जो है संशोधन कई चीजें लाकर राज्य सरकार जो है आ रही है इसमें सुधार के लिए। सार्वजनिक स्वास्थ्य में सुधार और नकारात्मक पोषण प्रवृत्तियों से निपटने के लिए ईट राइट इंडिया मूवमेंट को बढ़ावा देने के लिए पोषण अभियान पोषण माह 2019 किसने शुरू किया? हर्षवर्धन, नरेंद्र मोदी, रामनाथ कोविंद, वेंकैया नायडू। चारों में से सही आपका जवाब कौन सा है? और अगर आप चुनते हैं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री, ठीक है, हर्षवर्धन जी को, तो एकदम आपका सही जवाब है, क्योंकि इन्होंने ही इसको जो है 10 जुलाई 2018 को लॉन्च किया है पोषण माह 2019। 86 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, प्रश्न दिख रहा होगा, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे परियोजना के संबंध में विकल्प, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सही नहीं है? पहला बोल रहा है यह छह लेन प्रवेश नियंत्रित एक्सप्रेसवे होगा। बी बोल रहा है इस परियोजना की आग, जो है आकलित सिविल निर्माण कार्य लागत राशि लगभग चौदह हजार आठ सौ उनचास पॉइंट जीरो नौ करोड़ है। सी बोल रहा है इस धनराशि हेतु विभिन्न बैंकों से लगभग सात हजार करोड़ रुपए का ऋण लिए जाने का प्रस्ताव है। डी बोल रहा है यह परियोजना लगभग छत्तीस माह की अवधि में पूरा होने की संभावना है। तो छियासी नंबर का जवाब आप फटाफट दें। ये करंट का क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, इससे पहले भी आप पढ़े होंगे। ए जो इसमें है ये तथ्य जो है, क्योंकि इसमें क्या बोल रहा है कि कह रहा है कि ये छह जो लेन है, ठीक, ए विकल्प में बोल रहा है कि छह लेन है, लेकिन ये प्रस्तावित कितने लेन का है? ये छह लेन नहीं चार लेन का आपका जो है एक्सप्रेस वे बनना है। तो ए को छोड़कर और सब सही है। अगला सतासी नंबर प्रश्न आपके सामने बहुत बढ़िया आया। 5 दिसंबर 2019 को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पुलिस स्टेशनों में महिला हेल्प डेस्क की स्थापना या सुदृढ़ीकरण के लिए निर्भया फंड के अंतर्गत कितने करोड़ रुपए लागत का प्रस्ताव अनुमोदित किया? 150 करोड़, 200 करोड़, 300 करोड़, 100 करोड़ रुपए, इनमें से कौन सा? अभी निर्भया फंड स्थापित किया गया है, गृह मंत्रालय ने स्थापित किया है। तो जितने पुलिस स्टेशन है वहां महिला हेल्प डेस्क बनाई जाएगी, ठीक है, जहां पर है उनको जो है और सुदृढ़ किया जाएगा, जहां नहीं है उनकी स्थापना होगी। तो निर्भया फंड में अगर देखा जाए सत्ता जो है तो 100 करोड़ रुपए इसके लिए प्रावधान किए गए हैं। अगला प्रश्न अट्ठासी नंबर आपके सामने है, बहुत बढ़िया प्रश्न है। अट्ठासी नंबर प्रश्न आपसे क्या बोल रहा है, मिशन इंद्रधनुष के बारे में आपसे पूछा है। कह रहा है 2 दिसंबर 2019 को ठीक है, सघन टीकाकरण मिशन इंद्रधनुष 2.0 की पूरे देश भर में शुरुआत की गई। इस मिशन के संबंध में विकल्प में से कौन सा सही नहीं है? ए बोल रहा है मिशन इंद्रधनुष का यह चरण मार्च 2021 तक संचालित होगा। बी बोल रहा है सघन सघन मिशन इंद्रधनुष 2.0 का लक्ष्य 27 राज्यों में दो सौ बहत्तर जिलों में पूर्ण टीकाकरण कराना है। सी बोल रहा है सघन मिशन इंद्रधनुष 2.0 चार चरणों में संचालित होगा। डी बोल रहा है मिशन इंद्रधनुष 2.0 के तहत आगामी चार महीनों के दौरान एक लाख बच्चों और तीस हजार से अधिक गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण करने का लक्ष्य रखा गया है। तो अट्ठासी नंबर का विकल्प अगर आप चुनते हैं ए, ठीक है, यही सही नहीं है क्योंकि ये बोल रहा है मिशन इंद्रधनुष का यह चरण मार्च 2021 तक संचालित होगा। ठीक है, दिसंबर में जब इसको शुरू किया गया है भैया, ठीक, तो इसमें कुछ चीजें इसके लिए विशेष बनी है। ये मार्च 2020 तक संचालित होगा, ठीक, 2021 तक नहीं, 2020 तक इसके लिए कदम उठाए गए हैं। आगे बढ़ते हैं, नवासी नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश कैबिनेट के द्वारा कुछ निर्णय लिए गए हैं। इनमें कई नई नगर पंचायतें बनाने जाने के प्रस्ताव को मंजूरी मिली है, तो उससे संबंधित जैसे ये बोल रहा है महाराजगंज जिले में स्थित ब्रिज मनगंज को नगर पंचायत बनाया जाएगा। बी बोल रहा है बस्ती जिले के कस्बे बैरवा को नगर पंचायत बनाया जाएगा। सी बोल रहा है जौनपुर जिले में स्थित ग्राम कचगांव को नगर पंचायत बनाया जाएगा। डी बोल रहा है लखीमपुर खीरी जिले में स्थित ग्राम सभा निधासन को नगर पंचायत बनाया जाएगा। तो इन चारों में से कौन सा आपका सही है? 89 का जवाब आप लोग दें, अभी करंट का ये प्रश्न है इसीलिए डाला गया है। तो 89 का जवाब अगर आप बी विकल्प चुनते हैं, ठीक है, तो एकदम सही है क्योंकि इसमें बोल रहा है बस्ती जिले के कस्बे बैरवा को नगर पंचायत बनाया जाएगा। ये इसलिए नहीं सही है क्योंकि इसमें बस्ती जिले का जो एक कस्बा है भानपुर, उसको नगर पंचायत बनाने का जो है प्रस्ताव दिया गया है, बैरवा को नहीं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नब्बे नंबर प्रश्न स्क्रीन पर दिख रहा होगा। <clears throat> देखिए नब्बे नंबर में कह रहा है दिसंबर 2019 में केंद्र सरकार द्वारा किस केंद्र शासित प्रदेश में वाहनों के पंजीकरण के लिए एक नए पंजी पंजीयन टैग एलए की शुरुआत की गई है। अब वो कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जहां भैया एलए पंजीकरण शुरू हो रहा है? जम्मू कश्मीर है कि लद्दाख है कि चंडीगढ़ है कि पुदुचेरी? एलए मतलब क्या? लद्दाख ही भैया, एकदम सही है आप। चलिए आगे बढ़ते हैं। इक्यानवे नंबर प्रश्न स्क्रीन पर आपके दिया है, चंद्रयान टू मिशन का नेतृत्व किन दो महिला बहन, इससे संबंधित भैया अभी प्रश्न आया था यूपीपीसीएस प्रीलिम्स में भी, तो हमने भी एक प्रश्न आपके लिए रखा है। <clears throat> इसके बारे में आपको डिटेल से पढ़ना जरूरी है। भारत का एक बहुत गौरवपूर्ण मिशन रहा। इसमें बोल रहा है मुथैया वनिता और रितु करिदल, मीनत संपत और अनुराधा टीके। सी बोल रहा है मौमिता दत्ता और नंदनी हरिनाथ। डी बोल रहा है कृति फौजदार और टेसी थॉमस। इन चारों में से आपको चुनना है। इक्यानवे नंबर प्रश्न, इसका जवाब कौन सा है? ए अगर आपने चुना है तो एकदम सही है। मुथैया वनिता और रितु करिदल जो है दो महिला वैज्ञानिक ऐसी हैं जिन्होंने इस मिशन का नेतृत्व किया था। आगे बानबे नंबर प्रश्न में बढ़ते हैं।
बानवे नंबर कह रहा है एक नाभिक के रेडियोधर्मी क्षय, रेडियो एक्टिव जो है डीके में एक इलेक्ट्रॉन भी उत्सर्जित होता है। यह इस तथ्य के कारण हो सकता है कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के भीतर मौजूद है। बी बोल रहा है एक इलेक्ट्रॉन के प्रोटॉन में बदलते समय इलेक्ट्रॉन का निर्माण होता है। सी बोल रहा है एक प्रोटॉन के न्यूट्रॉन में बदल, बदलते के समय एक इलेक्ट्रॉन का निर्माण होता है। डी बोल रहा है इलेक्ट्रॉनों को संवेग के संरक्षण हेतु उत्सर्जित करने की आवश्यकता होती है। तो इन चारों में से कौन सा विकल्प सही है? बानवे नंबर जवाब दीजिए। बानवे नंबर का अगर आप विकल्प चुनते हैं बी तो एकदम सही है, क्योंकि जब किसी नाभिक के रेडियोधर्मी अगर क्षय हो रहा है, रेडियो एक्टिव डीके हो रहा है और उससे एक इलेक्ट्रॉन अगर उत्सर्जित होगा तो एक न्यूट्रॉन के प्रोटॉन में बदलते समय इलेक्ट्रॉन का निर्माण होता है, इसका यह कारण बन जाएगा। समझ गए ना? तिरानवे नंबर, अब ये साइंस का पूरा सेगमेंट आपका चल रहा है। कह रहा है निम्नलिखित कथनों को ध्यान से पढ़ें, लेकिन यौम उन विकल्प या विकल्पों को चुनें जो आलिंद यानी आपकी ऑर्गलीज और निलय यानी वेंट्रिकल्स जो होती हैं के बीच में जो है किसको अंतर को दर्शाता। पहले बोला है आलिंद वह कक्ष है जो शरीर के ऊतकों यानी टिश्यूज को रक्त पंप करता है, वहीं निलय वह कक्ष है जो शरीर के ऊतकों से रक्त प्राप्त करता। बी बोल रहा है आलिंद दिल के ऊपरी कक्षों को कहते हैं जबकि निलय निचले कक्ष को कहते हैं। सी तीसरा बोल रहा है कि आलिंद वह कक्ष है जो शरीर के ऊतकों से रक्त प्राप्त करता, वहीं निलय वह कक्ष है जो शरीर के ऊतकों को रक्त पंप करता। डी बोल रहा है निलय बाएं आलिंद से रक्त प्राप्त करता है और इसे महाधमनी की तरफ पंप करता, जबकि वेंट्रिकल्स डी ऑक्सीकरण रक्त के रिसेप्टर के रूप में कार्य करती है। चारों में से भैया आराम से देखो और इसमें जो उचित लग रहा है आपके अनुसार वो विकल्प बताइए। तिरानवे नंबर प्रश्न का कौन सा जवाब एकदम परफेक्ट होगा ये आपको चुनना है। देखिए तिरानवे नंबर का विकल्प अगर आप चुनते हैं कौन सा, एक डी भी होगा, एक दो और चार। तीन नंबर इसलिए नहीं है, तीन नंबर में बोल रहा है कि आलिंद वह कक्ष है जो शरीर के ऊतकों से रक्त प्राप्त करता है। ठीक है, देखो शरीर के ऊतकों से जो रक्त प्राप्त हो करते हैं उनको एरिकलस बोला जाता है। उनको क्या बोला जाता है? एरिकल्स। समझ गए ना? तो इसीलिए यह आपका विकल्प उचित नहीं है, अन्य जो भी कथन बोले गए वो उचित है। चौरानबे नंबर बोल रहा है भारत में गिद्धों की कमी का अत्यधिक प्रमुख कारण क्या है भैया? विषाणु संक्रमण, जीवाणु संक्रमण, जानवरों को दर्द निवारक देना। चौथा बोल रहा है जानवरों को एस्ट्रोजन इंजेक्शन देना। इनमें से बताओ भैया, ठीक, कौन सा इसमें से चौरानबे नंबर में सी अगर विकल्प आप चुनते हैं तो एकदम सही है। जानवरों को जो दर्द निवारक हम दवा देते हैं ना, ये गिद्धों के विलुप्त होने का सबसे बड़ा रीजन है। क्यों? क्योंकि डाई जो आपका क्लोफेनिक होती है एक दवा, ठीक, ये जो है क्या होता है कि जानवरों के जब जानवर मरते हैं तो ये दवा उनके मांस के साथ साथ जब गिद्धों में पहुंचता है तो यूरिक एसिड बहुत बनने लगता है और गिद्धों की किडनी खराब हो जाती है, इस वजह से वो क्या मर जाते हैं। पंचानवे नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कह रहा है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम एंडोन्यूक्लिएज नामक एंजाइमों के एक बड़े वर्ग से संबंधित है। बी बोल रहा है रेस्ट्रिक्शन एंजाइमों को बैक्टीरिया कोशिकाओं से अलग किया जा सकता। अब सही विकल्प पहचानो, पहला गलत है कि दूसरा सही है, दूसरा गलत और पहला सही है कि सभी गलत कि सभी सही। पंचानवे नंबर का जवाब दे। विकल्प अगर आप डी चुनते हैं तो एकदम सही है, इसमें जो बातें कही गई हैं वो सारी की सारी एकदम सही है। छियानवे नंबर प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से वह कौन सा युग्म वार्म वार्म ब्लडेड प्राणियों को दर्शाता है? गर्म जो आपके खून के प्राणी होते हैं उनको दर्शाता है। मकर युग तथा शुतुरमुर्ग, हैग फिश तथा डॉग फिश, कछुआ तथा शुतुरमुर्ग, मोर तथा ऊंट। अब इनमें से कौन सा आपका है ऐसा जो आपके जो है स्तनधारी एक तरीके से और पक्षी होते हैं, उन्हीं में ये होता है, तो डी विकल्प एकदम आपका सही है। ठीक, स्तनधारी और पक्षियों की तरह गर्म रक्त वाले जीव अपने शरीर के अंदर क्या करते हैं, तापमान को स्थिर रखते हैं। समझ गए ना। आगे बढ़ते हैं, सत्तानवे नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों की तुलना में अधिक सूर्य के किरण को परावर्तित करता है? ए बोल रहा है बालू मरुस्थल, बी बोल रहा है धान के फसल युक्त भूमि, सी बोल रहा है नौपात हिम से आच्छादित भूमि, डी बोल रहा है प्रेरी भूमि। इन चारों में से आपको चुनना है, चारों में से कौन सा सही है। सत्तानवे नंबर, सत्तानवे नंबर का अगर विकल्प आप चुनते हैं सी वाला, ठीक है, तो ये एकदम सही है। नौपात हिम से आच्छादित जो भूमि होगी ये सूर्य के किरण को बहुत परावर्तित करती है। अगला बोल रहा है, अगला जो प्रश्न है दिख रहा होगा आपको, ये कह रहा है किसी द्रव पर वायुमंडलीय दाब जो है कम करने के लिए क्या करना चाहिए? द्रव का क्वथनांक कम करने पर क्या होता है? द्रव का क्वथनांक बढ़ जाता है, बॉइलिंग पॉइंट यानी। फिर कह रहा है द्रव का क्वथनांक कम हो जाता है, सी बोल रहा है बॉइलिंग पॉइंट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, डी बोल रहा है इसके उबलने के लिए आवश्यक समय में वृद्धि यानी टाइम ड्यूरेशन ज्यादा होने लगता है। बताओ इनमें से कौन सा सही है? 98 नंबर जवाब अगर आप बी चुनते हैं, द्रव का जो क्वथनांक होता है ये कम हो जाता है, बॉइलिंग पॉइंट जो है आपका घट जाता है। आगे बढ़ते हैं, 99 नंबर प्रश्न आपके सामने है, बोल रहा है एंडोस्कोपी पेट या शरीर के अन्य अंदरूनी हिस्सों का पता लगाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली तकनीक है कि किस परिघटना पर आधारित है? ठीक है, बताओ इसमें निन्यानवे नंबर में अगर आपने चुना विकल्प सी, कुल आंतरिक परावर्तन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर यह आधारित। 100 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, 100 नंबर कह रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड जानवरों के लिए हानिकारक है क्योंकि यह सीओटी के परिवहन को कम कर देता है, बी बोल रहा है यह सीओटी के परिवहन को बढ़ाता है, सी बोल रहा है यह O2 के परिवहन को कम कर देता है, डी बोल रहा है यह हीमोग्लोबिन को नष्ट कर देता है। चारों में से बताइए भैया 100 नंबर प्रश्न जो आपका है इसमें कौन सा उचित है? देखो सी जो विकल्प अगर आप चुन रहे हैं O2 के परिवहन को, कार्बन मोनोऑक्साइड जानवरों में हानिकारक इसलिए है क्योंकि ऑक्सीजन के ये परिवहन को कम कर देता है। आगे बढ़ते हैं, 101 नंबर प्रश्न स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ट्राईमिथाइल जेंथिन एक उत्तेजक का रासायनिक नाम है, इसका लोकप्रिय नाम क्या है? निकोटीन, आयोडीन, कैफीन, थियोब्रोमाइन।
इनमें से बताओ 101 नंबर का जवाब आपका क्या होना चाहिए भैया? 101 नंबर का जवाब आप जानते हैं तब भी जो है अगर ध्यान नहीं दिए हैं तो गलत कर देंगे। कैफीन का नाम जो है ट्राईमिथाइल जेंथीन है, ठीक है, और ये उत्तेजक है ही है, जानते ही हैं, चाय में पाया जाता, कॉफ़ी में पाया जाता, सिगरेट में भी और कई चीज़ों में, बहुत सारी चीज़ों में होता है। 102 नंबर प्रश्न है, मनुष्य के लिए आवश्यक तीन महत्वपूर्ण पोषक सूक्ष्म तत्व क्या हैं? सल्फर, तांबा और लौह, नाइट्रोजन, मॉलिब्डेनम और आयोडीन, जस्ता, तांबा और पोटेशियम, कॉपर, जिंक और आयोडीन। इसमें आपको चुनना है कि मनुष्य के लिए आवश्यक तीन महत्वपूर्ण सूक्ष्म पोषक तत्व कौन से हैं। 102 नंबर का जवाब विकल्प डी चुनते हैं तो एकदम सही है। कॉपर, जिंक और आयोडीन हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है भैया, ठीक है। अगला प्रश्न आपको है 103 नंबर, विटामिनों को उनके कार्य से मिलान कराना है। चलिए देखते हैं, विटामिन इधर दिया है ए, के, ई और सी के बारे में, इधर उनके कार्य दिए हैं। चलो इसमें से मैच कराते हैं, कौन सा भाई सही है, तो मैच करा के फिर जवाब देने हैं। देखो विटामिन ए जो है ना, ठीक, ये रेटिनॉल पिगमेंट का निर्माण करता है, तो ए का चौथा हो गया, यानी दो में से एक होना है। विटामिन के आप जानते हो, विटामिन के का कार्य होता है रक्त के जन, जमने में, तो बी का आपका थ्री हो गया। अच्छा दोनों मैच कर रहा है, सी भी हमें देखना पड़ेगा। विटामिन ई जो होता है इसका सबसे मेन काम होता है ग्लोनस, आपका सब कुछ दिखना, चेहरे पर जो है स्वस्थ, त्वचा को स्वस्थ रखना, इन सभी का काम विटामिन ई का है। और सी क्लोजन इसका हो ही गया, तो सी का आप, जो आपका ई है, ई का दूसरा मतलब सी, सी का दूसरा, तो इसी में है आपका सी वाला विकल्प हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। 104 नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है, साबुन बनाने की प्रक्रिया किस प्रकार के अल्कोहल द्वारा प्राप्त की जाती है? Ethyl, glycerol, methanol, methyl alcohol. ये तो पढ़े होंगे ना, बताइए। 104 नंबर साबुन ग्लिसरॉल, भाई कक्षा 10 याद करिए, उसी में था। आगे बढ़ते 105 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, कह रहा है निम्नलिखित में से किस धातु को मिट्टी के तेल में रखा जाता है? सोडियम, पोटेशियम, लोहा, एल्युमिनियम, जिंक। पांच धातुएं हैं, इनमें से आपको चुनना है वो कौन सी धातु है जिसको जो है आपको किसमें, मिट्टी के तेल में रखना पड़ जाता है। ठीक है, तो आप जानते ही जानते हैं मिट्टी के तेल में रखने के लिए कौन कौन सी धातु चाहिए। एक तो आपको सबसे ज्यादा बताना पड़ता है इसको सोडियम को, दूसरा पोटेशियम, तो पहला और दूसरा बी विकल्प आपका सही हो जाएगा। 105 प्रश्न तक टीम के द्वारा जो है इसमें जीएस के सारे क्वेश्चन शामिल किए गए हैं, करंट साइंस इन सबके। बाकी 106 से लेकर के, ठीक है, 120 प्रश्नों तक गणित के और साथ ही साथ रीजनिंग से संबंधित प्रश्न है। तो दोस्तों ये पूरी की पूरी हमारी टीम की मेहनत कैसी लग रही है, टेस्ट सीरीज के बारे में आप आकलन कर सकते हैं कि यह टेस्ट सीरीज हमारी कितनी गुणवत्तापूर्ण है। तो देर ना करते हुए अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, और साथ ही साथ एक बात और ध्यान रखें कि इस टेस्ट सीरीज में हम आपको गाइडेंस भी देते रहेंगे समय समय पर, क्या चीज़ें कैसे, जो जितना हम मटेरियल आपको उपलब्ध करा रहे हैं इस मटेरियल से संबंधित जो भी समस्या होगी आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ा जाएगा, फिर वहाँ पर तमाम चीज़ों के बारे में हम आपसे डे बाय डे बात करते रहेंगे। तो अगर आप इसको ये पसंद आई है तो चैनल तो ज़रूर subscribe करना है, दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर करनी है, और साथ ही साथ इस चैनल के description में जाकर के आप फेसबुक ग्रुप, telegram चैनल और इस चैनल यूट्यूब को ज़रूर subscribe करें। बाकी कोई भी आपको अगर आपको टेस्ट सीरीज लेनी है तो उसके लिए क्रैश कोर्स से हमारे जुड़ना है तो nine four five triple zero six double zero seven या seven three nine eight six seven six two nine one या eight double one double five double double five eight seven nine double five, इन तीनों में से किसी नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी 50 क्वेश्चन डेली के सीरीज में मैं आपसे जल्द ही मिलना शुरू हो जाऊंगा। तब तक के लिए चैनल subscribe करें, मस्त होकर पढ़ें। एडमिशन लेना है तो एडमिशन लें, अभी एडमिशन की लिंक इसी में description में नीचे लगी हुई है, वहां से जाकर आप सीधा एडमिशन ले सकते हैं इस बैच के लिए। टीम PARIKSHA PLUS आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करती है। आगे हम फिर से मिलेंगे अपने अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़िए, मस्त रहिए। धन्यवाद।